नमस्कार दोस्तों, my name is Mahendra Ostwal I am member of team chemistry. तो आज अपने सॉल्व कर रहे हैं केम फाइव को, जो DCM 14 है, केम फाइव। तो इसमें कौन-कौन से चैप्टर कंसिडर किए गए हैं? तो केम फाइव में आप देखिए नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड, इसके 15 क्वेश्चन अपने लिए हैं। इसमें बायोमोलिक्यूल के 15 क्वेश्चन, पॉलीमर के 10 क्वेश्चन और केम इन केमिस्ट्री लाइफ इसके 10 क्वेश्चन, इन्वायरमेंटल के 10 क्वेश्चन एंड एटॉमिक स्ट्रक्चर के 15 क्वेश्चन इसमें लिए हैं। टोटल 75 क्वेश्चन हैं। तो अपने इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है अपने लिए, which is general molecular formula of alkene amine. Alkene amine का आईयूपीसी नेम, ओ सॉरी, सामान्य अणुसूत्र क्या होगा ये अपने को बताना है। देखिए, अगर आपको किसी कंपाउंड का सामान्य अणुसूत्र कैलकुलेट करना है तो उसका एक मॉलिक्यूल आप बना लीजिए ऐसे, जैसे मैंने इस टाइप से ऐसे बना लिया, उसमें मुझे डबल बॉन्ड पुट करना है तो ये डबल बॉन्ड मैंने पुट कर दिया और यहाँ एन एच टू आ गया ऐसे ये। अब इसका मैं इस फॉर्म में इसको कैलकुलेट करूंगा, जैसे C N H two N उस फॉर्म में। तो इसमें टोटल कार्बन कितना है, सी थ्री है, तो सी थ्री हो गया, तो एच टू एन होता है तो मैं एच सिक्स पुट कर दूंगा। अब इसके हाइड्रोजन जो है वो मैं कैलकुलेट करूंगा, तो कैसे कैलकुलेट करूंगा, इसमें तो थ्री है, फोर है, फाइव और सिक्स, सेवन, तो प्लस वन करूंगा मैं, यहाँ प्लस वन हो गया और यहाँ नाइट्रोजन हो गया ऐसे इस तरीके से। तो इसके according C N H two N और प्लस वन और एन, ये अपना जनरल मॉलिक्यूलर फॉर्मूला इस तरीके से बन रहा है। तो इसमें अपना आंसर कौन सा होगा, सेकेंड आंसर होगा यहाँ। तो ये है, कोई भी कंपाउंड अपने को दिया है सामान्य अणुसूत्र, तो आपको देखना है कि उसके अंदर एल्कीन अमाइन दिया है कि एल्केन अमाइन है या एल्काइन अमाइन दिया है, आइन भी दे सकता है, ठीक है। तो इसका आंसर सेकंड होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो सेकंड क्वेश्चन है IUPAC name of allyl vinyl amine. Allyl vinyl amine का आईयूपीएसी नेम होगा। तो एलाइल का जो स्ट्रक्चर है वो इस टाइप से रहेगा, यहां सी एच टू, फिर एन एच और विनाइल, विनाइल का स्ट्रक्चर इस टाइप से ऐसे ये, ये। तो इसका आईयूपीएसी नेम अपने को बताना है। तो अगर आपको ये कॉमन नेम नहीं आ रहा है तो फिर आप आईयूपीएसी नेम कैसे इसको लिख पाओगे, कर पाओगे, क्योंकि अपने को स्ट्रक्चर तो बनाना आना चाहिए। तो इसमें ये फंक्शनल ग्रुप है, फंक्शनल ग्रुप को प्रायोरिटी देते हुए चलेंगे तो अपनी नंबरिंग ये रहेगी वन टू थ्री। तो इसमें जो नाइट्रोजन के ऊपर ये है, ये एज ए सब्स्टिट्यूट काउंट होगा। तो नाइट्रोजन के ऊपर अगर इसका आप नेम पुट करेंगे तो ये आ जाएगा आपका एन एथ और ईन और आइल, एथ ईन आइल। और टोटल जो नंबर है मेन चेन में वो कितना है, थ्री है, तो प्रोप हो गया। और ईन, ईन की पोजीशन टू ईन है और इसमें वन अमाइन आ रहा है आपका, है ना। तो ये जो आईयूपीएसी नेम है इसको अपने ऑप्शन में देखेंगे तो फर्स्ट ऑप्शन दिया है कि इसने एन प्रोप ईन आइल दे दिया, जो कि इनकरेक्ट है, ऐसा नहीं होगा। एन एथ ईन आइल और एन दोनों को सब्स्टिट्यूट काउंट कर लिया तो ये भी इनकरेक्ट हो गया।
N eth ene yl prop one ene, जबकि इसमें देखिए टू इन आ रहा है, प्रोप वन इन नहीं होगा, है ना। इसने यहाँ से नंबरिंग स्टार्ट कर दिया ऐसे, तो eth ene yl prop two ene और वन अमाइन, मतलब इसमें अपना जो आंसर है वो फोर्थ आंसर होगा अपना, है ना। इस तरीके से अपने इसको सॉल्व करेंगे, तो इसमें फोर्थ आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना total number of two degree isomers of C four H eleven N, है ना। C four H eleven N के कुल टू डिग्री समावयवी बताने अपने को। तो आप देखिए कि टू डिग्री आपको एन एच टू नहीं रखना, एन नहीं रखना, आपको एन एच रखना है, तो है ना टू डिग्री। तो टू डिग्री में एक बार मैं इस कार्बन को इस साइड पुट कर लेता हूं यहाँ, तो ये सी एच थ्री हो गया, इधर एन और एच हो गया, और यहाँ थ्री कार्बन, है ना, क्योंकि एक कार्बन इस साइड आ गया तो ये थ्री कार्बन। तो ये आपका प्रोपाइल है, प्रोपाइल को आप एक और लिख सकते हो, एन प्रोपाइल फॉर्म में लिख सकते हो ऐसे, तो ये एन प्रोपाइल हो गया यहाँ ये। तो ये टोटल टू डिग्री रखने अपने को। और एक अगर आप कार्बन माइग्रेट कराओगे, कार्बन माइग्रेट कराने के बाद में जो नाइट्रोजन है वो आपका इस तरीके से ऐसे आएगा ये, तो ये टू डिग्री है ना, टू डिग्री ये जो आइसोमर्स हैं ये टू डिग्री आइसोमर्स हैं, तो इसमें टोटल आइसोमर्स कितने आएंगे अपने, थ्री आइसोमर्स आएंगे, है ना। तो अपना आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, टोटल नहीं पूछा है इसके अंदर, टोटल नहीं बताना आपको, टू डिग्री समावयवी बताने हैं, है ना, जो सेकेंडरी अमाइंस है वो आपको बताने हैं, ठीक है। तो इसका आंसर ये हो जाएगा अपना। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which of following amine can not be prepared by Gabriel phthalimide synthesis reaction, है ना। निम्न में से कौन सा अमीन जो है वो गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस द्वारा नहीं बनाया जा सकता। अब थोड़ा सा अपने को रिएक्शन देखना पड़ेगा। देखो गैब्रियल का जो रिएक्शन है वो इस तरीके से मैं थोड़ा स्ट्रक्चर बना रहा हूं यहाँ। ये जब अल्कोहलिक KOH के साथ आप रिएक्शन करवा देते हैं, अल्कोहलिक KOH के साथ जब आप रिएक्शन करवा देते हैं तो आपको इस टाइप से ऐसे नाइट्रोजन गेन होता है यहाँ, एन नेगेटिव, है ना, एन नेगेटिव गेन होता है ये, ठीक है। तो इसका रिएक्शन अपने किससे करवाते हैं, इसका रिएक्शन अपने करवाते हैं यहाँ आर एक्स के साथ में, ऐसे इस तरीके से आर एक्स के साथ में। ये एज ए न्यूक्लियोफाइल, ये एज ए न्यूक्लियोफाइल इसके ऊपर यहाँ अटैक करता है और इस एक्स को यहाँ से सब्स्टिट्यूट करता है। तो ये रिएक्शन जो है अपना एस एन टू मैकेनिज्म को फॉलो करता है। और एस एन टू में आपको पता है कि यहाँ रिएक्टिविटी ऑर्डर ये वन डिग्री और ये टू डिग्री और थ्री डिग्री इस टाइप से ऐसा होना चाहिए। अब देखिए जिस टाइप का आप एल्काइल हैलाइड यूज करोगे यहाँ उस टाइप का आपको अमाइन मिलेगा, है ना। अगर मान लो कि मैं ये यूज कर रहा हूँ यहाँ, अगर मैं ये यूज कर रहा हूँ ये एल्काइल ग्रुप, तो देखिए मुझे ये यूज करना पड़ेगा हैलाइड। अगर मुझे ये अमाइन बनाना है तो मुझे ये हैलाइड यूज करना पड़ेगा ऐसे।
ये हैलाइड मैं यूज नहीं कर सकता। क्यों नहीं यूज कर सकता? क्योंकि देखो ड्यू टू रेजोनेंस इसके अंदर डबल बॉन्ड करेक्टर आ जाएगा ऐसे, तो ये यहाँ रिएक्ट नहीं हो पाएगा, है ना, रिएक्शन नहीं कर पाएगा। इसका मतलब है कि मैं ये जो फर्स्ट वाला है ये अमाइन नहीं बना सकता, ये अमाइन मैं नहीं बना सकता इसके अंदर। सेकंड वाले में देखो कि अगर मैं यहाँ बेंजीन यूज कर लूं तो मुझे इस टाइप का हैलाइड यूज करना पड़ेगा। बेंजीन के लिए मुझे इस टाइप का हैलाइड यूज करना पड़ेगा ऐसे, यहाँ एन एच टू, ये, ये हैलाइड यूज करूंगा तो यहाँ भी क्या होगा, सॉरी ये इसमें हैलाइड यूज करना पड़ेगा तो ये यहाँ सी एल अपने को रखना पड़ेगा ये, तो यहाँ कोई भी सी एल बी आर जो भी है आप रखोगे तो यहाँ डबल बॉन्ड करेक्टर आ जाएगा ऐसे। डबल बॉन्ड करेक्टर आने की वजह से ये भी आप प्रिपेयर नहीं कर पाओगे इसके अंदर, ठीक है, ये इसके अंदर। और अब ये देखिए इस, इस अमाइन के प्रिपरेशन के लिए मुझे कौन सा हैलाइड यूज करना पड़ेगा, इसके लिए मुझे ये हैलाइड यूज करना पड़ेगा इथाइल, है ना। तो इथाइल यहाँ इजीली रिएक्शन कर सकता है और अमाइन बना सकता है। बस आपको है, इन अमाइन के थ्रू इस एल्काइल हैलाइड को रिकॉग्नाइज करना है। एल्काइल हैलाइड को आप रिकॉग्नाइज करोगे तब आपको पता चलेगा which, uh, amines can not prepared by this reaction, है ना। तो इसमें आप ये अमाइन प्रिपेयर कर सकते हो, ये दोनों नहीं कर सकते। इसका मतलब जो ऑप्शन फोर है उसमें लिखा है कि ए और बी ये दोनों नहीं बन सकते, इसलिए अपना आंसर कौन सा होगा, फोर्थ अपना इसमें राइट आंसर होगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how many NaOH molecules are used in Hofmann bromide degradation and carbyl amine reaction. Hofmann bromide निम्नीकरण और कार्बिल अमीन अभिक्रिया में कुल कितने NaOH अणु अपने यूज करते हैं। देखो हाफमान ब्रोमाइड अपने रिएक्शन पुट करते हैं। हाफमान ब्रोमाइड जो रिएक्शन है इसमें अपने को अमाइड यूज करना पड़ेगा यहाँ इस तरीके से। ये अमाइड, अमाइड के साथ में आपको पता है हाफमान में बी आर टू आएगा ऐसे, ठीक है। तो यहाँ अपने को four N A O H use करना होता है, फोर एन ए ओ एच। तो इसमें आर एन एच टू बनता है ऐसे, आर एन एच टू और प्लस में ये टू एन ए बी आर और प्लस में N A two C O three, N A two C O three. तो इसमें अपना जो एन ए ओ एच है उसका कितना वैल्यू आ गया, एन ए ओ एच की वैल्यू है वो फोर आ गई यहाँ ये। अब जो नेक्स्ट रिएक्शन है वो कौन सा है, कार्बिल अमाइन रिएक्शन। तो ये अमाइन का रिएक्शन होता है कार्बिल अमाइन रिएक्शन। तो इसमें अपने क्लोरोफॉर्म यूज करते हैं, क्लोरोफॉर्म, और क्लोरोफॉर्म में जो सी एल है उसी के अकॉर्डिंग अपने थ्री एन ए ओ एच अपने यूज कर लेंगे। यहाँ के ओ एच भी यूज हो सकता है बट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अपने को एन ए ओ एच देखना है, है ना। तो इसमें आप देखिए कि इसमें जो आपका प्रोडक्ट बनेगा वो प्रोडक्ट क्या बनेगा, यहाँ आर एन सी आता है, ये एक टेस्ट रिएक्शन होता है, है ना, आर एन सी और प्लस में इसमें थ्री के सी एल और प्लस में इसमें ऑक्सीजन कितना हो गया थ्री, तो थ्री एच टू आ गया यहाँ ऐसे। तो आपको तो कहाँ ध्यान रखना है, यहाँ इसमें ध्यान रखना अपने को। तो कितना हो गया थ्री और प्लस फोर में टोटल कितने अपने को एन ए ओ एच चाहिए, सेवन एन ए ओ एच चाहिए इसमें, है ना। तो इसका क्वेश्चन का ये सॉल्यूशन होगा कि इसमें आंसर अपना फोर्थ आएगा ये। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
ये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which of following statements are correct in the respect of boiling point. Boiling point से रिलेटिव कौन सा कंसेप्ट आपका, अ, कथन है जो सही है? तो आप क्या देखोगे कि बॉइलिंग पॉइंट फर्स्ट क्या है कि boiling point is increased with number of carbon. देखो कार्बन की संख्या के साथ में क्या होगा कि वॉन्डरवॉल अट्रैक्शन इंक्रीज होगा, वॉन्डरवॉल अट्रैक्शन इंक्रीज होगा, अट्रैक्शन के साथ में बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होगा। हमेशा ध्यान रखना है कि जो बॉइलिंग पॉइंट है वो किस पर डिपेंड करेगा, इंट्रामोलिकुलर अट्रैक्शन पर डिपेंड करेगा। तो नंबर ऑफ कार्बन के साथ में क्या होगा, वॉन्डरवॉल अट्रैक्शन इंक्रीज होगा, वॉन्डरवॉल बल बढ़ेगा, वॉन्डरवॉल बल बढ़ेगा तो, तो ये स्टेटमेंट अपना बिल्कुल करेक्ट है। फिर है 1 degree amine is greater than 2 degree 3 degree. देखो 1 डिग्री अमाइन जो है ये कितने हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रिपेयर करता है, है ना। तो एक तो ये नाइट्रोजन हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो करेगा, एक इसका जो एच है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो करेगा, और एक इधर जो एच है वो भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो करेगा, तो ये 3 हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रिपेयर करेगा। और 2 डिग्री अमाइन जो है उस पे नाइट्रोजन पे देखो कितने एल्काइल ग्रुप आ गए, 2 एल्काइल ग्रुप आ गए और एक एच है, तो ये कितने हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रिपेयर करेगा, ये, ये ओनली 2 हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रिपेयर करेगा यहाँ। और जो आपका 3 डिग्री अमाइन है, जो 3 डिग्री अमाइन है ये क्या करेगा, ये हाइड्रोजन प्रिपेयर नहीं कर सकता। अपने बात कर रहे हैं इंट्रा, इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन की, तो इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन में बात कर रहा हूं मैं, यहाँ अमाइन 1 डिग्री अमाइन, यहाँ सारे के सारे 1 डिग्री अमाइन है, तो 1 डिग्री अमाइन 1 डिग्री अमाइन को बाय हाइड्रोजन बॉन्डिंग के थ्रू एसोसिएट करता है, जिससे बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होता है। 2 डिग्री में नंबर ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कम हो गया, नेक्स्ट 3 डिग्री में हाइड्रोजन बॉन्डिंग है ही नहीं, 3 डिग्री में हाइड्रोजन बॉन्डिंग है ही नहीं, इसलिए ये ऑर्डर जो बिल्कुल है करेक्ट है कि 1 डिग्री अमाइन का ज्यादा रहेगा, फिर 2 डिग्री का, फिर 3 डिग्री का। नेक्स्ट है कि in 1 degree, 2 degree, 3 degree amines are engaged in intramolecular association due to hydrogen bonding. तो देखो इसके अंदर क्या है कि ये जो 1 डिग्री 2 डिग्री अमाइंस है, है ना, ये 1 डिग्री 2 डिग्री अमाइंस है, तो ये 3 डिग्री अमाइंस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता ही नहीं किसी टाइप से, तो ये स्टेटमेंट क्या होगा अपने लिए गलत हो जाएगा यहाँ, है ना, ये इनकरेक्ट है। फिर आप देखिए कि यहाँ इसने ये, अ, ब्रांचिंग वाला है और ये ब्रांचिंग इंक्रीज होने पर आपको पता है कि वॉन्डरवॉल अट्रैक्शन डिक्रीज हो जाता है, क्योंकि ब्रांचिंग इंक्रीज होगा तो सरफेस एरिया डिक्रीज होगा, सरफेस एरिया डिक्रीज होगा तो बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज हो जाता है, तो इसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा, ये इसके कंपैरिजन में इसका ज्यादा होगा, तो ये भी इनकरेक्ट है। तो अपने लिए बॉइलिंग पॉइंट से रिलेटिव क्या है, फर्स्ट और सेकंड ही करेक्ट है, मतलब अपने लिए कौन सा आंसर करेक्ट रहेगा, अपने लिए फोर्थ आंसर है वो इसमें करेक्ट रहेगा। ठीक है स्टूडेंट, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी नेक्स्ट क्वेश्चन है correctly basicity order in aqueous condition. Aqueous condition आपको पता है एक्वस कंडीशन में 3 फैक्टर काम करते हैं, एक तो प्लस आई फैक्टर है जो नाइट्रोजन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज करता है, और दूसरा जो है कि जब वो कॉन्जुगेट एसिड बनाएगा, संयुग्मी अम्ल बनाएगा, वो एक्वस कंडीशन में बाई हाइड्रोजन बॉन्डिंग स्टेबल होता है। और कंसेप्ट क्या है, कंसेप्ट ये है कि संयुग्मी अम्ल अगर स्टेबल है तो बेसिसिटी हाई रहेगा, प्लस आई स्ट्रॉन्ग है तो बेसिसिटी हाई रहेगा। नेक्स्ट है स्टेरिक हिंड्रेंस। स्टेरिक हिंड्रेंस में क्या होता है कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग थोड़ा सा वीक हो जाता है एल्काइल ग्रुप की वजह से। अब इसमें देखिए कि इसमें आप देखोगे कि जब आप आपका जैसे मिथाइल ग्रुप होता है तो आपने कैसे याद कर रखा है इसको कि ये टू डिग्री और उसके बाद में फिर वन डिग्री और फिर ये थ्री डिग्री और उसके बाद में सबसे लास्ट में कौन सा आता है, अमोनिया आता है यहाँ ये। और एथाइल वाले केस में आपने इसको कैसे याद कर रखा है, एथाइल वाले केस में यहाँ ये टू डिग्री तो रहेगा ही रहेगा, तो यहाँ थ्री डिग्री थोड़ा सा पहले आ जाता है ऐसे, ठीक है, इस तरीके से ऐसे ये केस रहता है इसमें, ठीक है ये। बट इसके अंदर क्या है कि टू डिग्री अमाइन दे रखा है, वन डिग्री अमाइन दे रखा है, बट ये जो वैल्यू आ रही है, ये जो कंसेप्ट बनाया है ना आपने, ये पी के बी वैल्यू के बेस पे बना है, ये ध्यान रखना आप, ये पी के बी वैल्यू के बेस पे बना है, क्योंकि जो प्लस आई और जो संयुग्मी अम्ल का जो स्टेबिलिटी है, कॉन्जुगेट एसिड का जो स्टेबिलिटी है, वो दोनों फैक्टर क्या रहते हैं, अपोजिट रहते हैं, कब कौन सा डोमिनेंट हो जाए अपने नहीं कह सकते, है ना। तो इसलिए अपने को ये जो ऑर्डर बनाते हैं ना, ये पीकेबी वैल्यू के बेस पे बनाते हैं। तो यहाँ आपको ये जो बेंजाइल अमाइन दिया है, इसका पीकेबी वैल्यू थोड़ा सा कम है अमोनिया के कंपैरिजन में, है ना। आप एनसीईआरटी में देखना, अमोनिया का जो पीकेबी वैल्यू है वो थोड़ा सा क्या है कि 4.75 है और इसका जो पीकेबी वैल्यू है वो 4.70 है। तो इसका पीकेबी वैल्यू लो हो गया, लो होने की वजह से इसका जो बेसिसिटी है वो थोड़ा सा हाई रहेगा। तो टू डिग्री तो पहले आएगा ही आएगा, है ना, इसमें तो फर्स्ट फर्स्ट अपना सबसे पहले आ गया, उसके बाद में वन डिग्री अमाइन आ गया और इन दोनों के अंदर थर्ड आएगा बेंजाइल अमाइन, ये बेंजाइल अमाइन है, और सबसे लास्ट में रह जाएगा अपना फोर्थ, ये अमोनिया, इस तरीके से। तो ये रहेगा अपना इसमें जो ऑर्डर है बेसिसिटी का ऑर्डर। तो इसमें आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जो बेंजाइल अमाइन और अमोनिया है उनमें कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, बट ये टोटल वैल्यू दे रखा है अपने को एनसीईआरटी में, है ना। तो पीकेबी वैल्यू का थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि किसका पहले आ रहा है किसका बाद में आ रहा है, ये है। तो ये इसमें अपना फिर आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट ग्रेटर देन सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, तो इसमें अपना फर्स्ट आंसर आएगा। ओके स्टूडेंट, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन एट्थ, ये तो ये एक रिएक्शन कन्वर्जन है। तो रिएक्शन कन्वर्जन में देखिए कि यहाँ जो कार्बोक्सिलिक एसिड है रिएक्ट विद अमोनिया टेम्परेचर, तो आपको पता है कि यहाँ क्या आ जाएगा इसमें सी एच थ्री और सी एच टू, और ये अपना क्या बन जाएगा यहाँ अमाइड बन जाएगा, एस एन रिएक्शन होगा ये कार्बोक्सिलिक एसिड का, ये अपना ए आ गया। अब ये जो कॉम्बिनेशन दिया है सोडियम हाइपोब्रोमाइट, ये आपको पता है एन ए ओ एच और प्लस में क्या है बी आर टू, है ना, N A O H B R two, N A O H B R two ये हाफमन ब्रोमाइड रिएक्शन है। हाफमन ब्रोमाइड रिएक्शन में क्या होगा कि ये जो आपका एल्काइल ग्रुप है ये ये सीधा एन एच टू के ऊपर क्या होगा, ऐसे माइग्रेट होगा, एन एच टू के ऊपर माइग्रेट होगा तो आपका जो प्रोडक्ट है वो क्या रहेगा, सी एच थ्री और सी एच टू और यहाँ एन एच टू आ गया ऐसे, इस तरीके से।
ये अपना बी आ गया यहाँ, ये बी है ये। अब बी का रिएक्शन फिर ये कर, करवा रहा है डाई एजोटिजेशन, है ना, NaOH और HCl, ये डाई एजोटिजेशन है। डाई एजोटिजेशन में आपको पता है कि इसमें क्या बनेगा, डाई एल्काइल बनता है, डाई, ये आपका जो है एल्काइल डाई एजोनियम सॉल्ट इस टाइप से ऐसे बनेगा, बट ये अनस्टेबल होता है। अनस्टेबल होगा तो ये कार्बोक्टाइन बना देता है यहाँ से। कार्बोक्टाइन पे अल्कोहल अटैक करने के बाद में इसमें क्या बन जाता है, अल्कोहल वाटर अटैक करता है इसके अंदर, तो ये अल्कोहल में आ जाता है अपना ऐसा, है ना। तो इसके अंदर अपना जो आंसर है वो ही रहेगा, थर्ड आंसर रहेगा इसमें, है ना ये। तो ये एक रिएक्शन कन्वर्जन है, टोटल रिएक्शंस है वो इंपॉर्टेंट है, अपने एनसीईआरटी में देखते हैं ये रिएक्शंस, तो इसमें थर्ड आंसर आएगा अकॉर्डिंग टू मी ये वेरी सिंपल क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये which following reaction is Gattermann reaction, ये एक नेम रिएक्शन है। तो ये जो आपको दे रखा है A R S N two, है ना, ये बेंजीन डाइएजोनियम हैलाइड है, C U C L S C L है, तो ये रिएक्शन अपना कौन सा रिएक्शन है, ये सैंडमेयर रिएक्शन में कंसिडर होता है। और बेंजीन डाइएजोनियम हैलाइड अगर C U S C L use करते हो आप तो ये गाटरमान रिएक्शन में आता है, ये जो रिएक्शन है। और ये जनरली के आई रिएक्शन है, इसमें आइडोबेंजीन बन जाएगा, है ना। तो ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, तो इसमें अपना कौन सा सेकंड आंसर आ जाएगा जी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Generally salts are soluble in water, generally salts are soluble in water, but which one is insoluble in water. सामान्यतः लवण जो होते हैं वो जल में घुल जाते हैं, बट इनमें से एक जो है वो घुलनशील नहीं है। तो अब आप इसमें अपने को क्या दिया है, जैसे NaCl है, ये तो टेबल सॉल्ट है, ये जनरली घुलता है, ये सब अपने को क्या दिए हैं, बेन, ये बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट दे रखे हैं। तो आप बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट का जब फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ोगे एनसीईआरटी में, तो आपको वो बताएगा कि ये जो बेंजीन डाइजोनियम फ्लोरोबोरेट है, ये एक तो रूम टेम्परेचर पर स्टेबल है, ये, ये जीरो डिग्री पर स्टेबल रहता है, अप्रोक्सीमेट जीरो डिग्री सेल्सियस पर है ये बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। बट ये जो बेंजीन डाइजोनियम फ्लोरोबोरेट है, ये जीरो डिग्री, अ, मतलब क्या रहेगा कि रूम टेम्परेचर पर भी स्टेबल रहता है, और ये वाटर इनसॉल्युबल होता है, ऊपर वाला जो है ये जनरली सॉल्युबल होगा। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, आपको एनसीईआरटी में दे रखा है, है ना, तो ये इनसॉल्युबल होगा, तो ये अपना आंसर आ जाएगा इसमें। ओके स्टूडेंट, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 11 जी। During nitration of aniline, M nitroaniline is prepared about 47%. Which fact is responsible for this? है ना, नाइट्रीकरण के दौरान एनिलीन 47% क्या बनाता है, एम नाइट्रोएनिलीन बनाता है। तो निम्न में से कौन सा कथन उत्तरदायी है? देखो ये जब आप कंसंट्रेट HNO3 के साथ रिएक्शन करवाएंगे, कंसंट्रेट HNO3 के साथ रिएक्शन कराएंगे तो स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम आ गया, है ना, स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम हो गया।
तो स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम में क्या होगा, ये जो H पॉजिटिव आप इसको अवेलेबल कराओगे तो इसमें ये एसिड बेस रिएक्शन करने के बाद में एनिलीनियम आयन में चेंज हो जाता है ऐसे, इस तरीके से ये एनिलीनियम आयन में चेंज हो जाएगा ऐसे ये। और एनिलीनियम आयन आपको पता है कि ये जो है ना माइनस आई शो करता है, और माइनस आई क्या होते हैं, ये मेटा डायरेक्टिंग होते हैं। ये जो ग्रुप जो होते हैं माइनस आई, माइनस एम और माइनस एच वाले जो ग्रुप होते हैं ये मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप होते हैं। तो इसमें देखिए कि due to plus M effect of N H two, नहीं due to plus M effect, तो ये क्या करेगा, इस रिंग को ही एक्टिव करेगा, रिंग को ही एक्टिव करेगा। तो due to more reactivity of benzene ring, नहीं ऐसा नहीं है, तो फिर बेंजीन रिंग मोर रिएक्टिव होता। तो due to strong acidic medium aniline change to anilinium ion, तो ये अपना कंसेप्ट इसमें करेक्ट आ रहा है, है ना, अपने आंसर के अकॉर्डिंग आ रहा है इसमें। तो सभी रीजन नहीं हो सकते इसमें। इसमें ये रीजन है कि आपका जो एन एच टू है वो बेसिक करेक्टर शो करता है और रिएक्शन में जो मीडियम है वो टोटल हाईली एसिडिक मीडियम है। उस एसिडिक मीडियम में क्या होगा, 47% जो एनिलीन है वो एनिलीनियम आयन में चेंज हो जाएँगे, और वो जब नाइट्री, नाइट्रेशन देगा या नाइट्रीकरण करेगा तो वो अपना एम नाइट्रो वाला कंपाउंड बनाएगा। ओके स्टूडेंट, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट ट्वेल्व क्वेश्चन, ये ethyl amine and aniline can be detected by, इनकी आप पहचान कैसे कर सकते हो? एक एलिफेटिक अमाइन है और एक एरोमेटिक अमाइन है। तो एलिफेटिक अमाइन देखिए, ये जो एच एन ओ टू है, है ना, ये डाइएजोटाइजेशन रिएक्शन है अपना। तो इसमें जब आप रिएक्शन कराओगे वन डिग्री अमाइन का, है ना, एथाइल अमाइन का, तो ये अल्कोहल बनाएगा। इससे पहले भी ये रिएक्शन आ चुका है। और एनिलीन का जब आप रिएक्शन कराओगे तो ये क्या बनाएगा, बेंजीन डायोजोनियम सॉल्ट का प्रिपरेशन करेगा। जब इसका आप रिएक्शन कराओगे तो ये बेंजीन डायोजोनियम सॉल्ट का प्रिपरेशन करेगा यहाँ ऐसे ये, ठीक है। तो कार्बिल अमाइन रिएक्शन में आपको पता है दोनों ही N H two N H two है, एनिलीन पर भी एन एच टू है, इथाइल अमीन भी एन एच टू है, तो दोनों के दोनों आइसोसाइनाइड का प्रिपरेशन करेंगे। तो यहाँ आपने डिटेक्शन नहीं कर सकते। हिंसबर्ग रिएजेंट है, ये जब रिएक्शन करेगा तो दोनों के दोनों अमाइन जो प्रोडक्ट बनेगा वो दोनों के दोनों बेस में सोल्यूबल होगा। वन डिग्री अमाइन का जो प्रोडक्ट है वो बेस में सोल्यूबल होगा और टू डिग्री का नहीं सोल्यूबल होता, है ना। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट दोनों से रिएक्शन करेगा क्योंकि दोनों के पास प्रोटिक एच है, ये देखो इसके पास भी एच है और एनिलीन के पास भी एच है, है ना, तो उनसे रिएक्शन कर लेगा। तो अपना करेक्ट आंसर कौन सा आएगा, फर्स्ट आएगा। हमेशा ध्यान रखिए कि एलिफेटिक और एरोमेटिक के लिए अपने पास लगभग एक ही रिएक्शन है जो डाइएजोटाइजेशन है, जिसके बेस पर अपने एलिफेटिक को और एरोमेटिक को डिटेक्ट कर सकते हैं, पहचान कर सकते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी नेक्स्ट क्वेश्चन है अमाइड रिएक्ट विद NaOH। ये हाफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन आ गया। हाफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन में आपको पता है ये जो इथाइल ग्रुप है ये सीधा NH2 पर माइग्रेट होगा, तो आपका जो प्रोडक्ट है वो किस में आ गया, इथाइल अमाइन आ गया यहाँ, ये अपना ए आ गया यहाँ, ये ए।
ठीक है। और नेक्स्ट फिर ये कौन सा रिएक्शन है, ये कार्बिल अमाइन रिएक्शन है। तो इसका जब आप रिएक्शन कराओगे, ये एक टेस्ट रिएक्शन है, तो इथाइल आइसोसाइनाइड में कन्वर्ट हो जाएगा ऐसे। तो ये अपना प्रोडक्ट बी है। इसके अकॉर्डिंग अपने को आंसर सर्च करना है। तो यहाँ देखिए नंबर ऑफ कार्बन इसने इंक्रीज कर दिया है ना, और ये भी नहीं होगा नंबर, ये अपना आंसर, ये और इथाइल अमाइन और इधर एन प्रोपाइल, ये भी इनकरेक्ट हो गया। इथाइल अमाइन आ रहा है, इधर इथाइल आइसोसाइनाइड, ये अपना करेक्ट आ रहा है। इधर नंबर ऑफ कार्बन उसने फिर इंक्रीज कर दिया, तो ये इनकरेक्ट हो गया है ना। तो अपने लिए करेक्ट क्या होगा, अपने लिए थर्ड आंसर इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है एनसीईआरटी का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जी। Eight zero degree Celsius alkyl diazonium salt is unstable but benzene diazonium salt is stable. Alkyl ये वाला, इसकी बात कर रहे हैं अपने, एल्काइल जो ग्रुप है वो इसकी बात कर रहे हैं कि ये अनस्टेबल है, ये वाला, ठीक है। ये यहाँ मैं एक्सपोर्ट कर देता हूँ, ये तो अनस्टेबल है जीरो डिग्री पर, बट ये जो बेंजीन है, बेंजीन वाला स्टेबल है, ठीक है, बेंजीन वाला जो है वो स्टेबल है इस तरीके से। ये इसका रीजन अपने को बताना है कि ऐसा इसमें क्यों होता है, ये स्टेबल क्यों होता है, या कुछ भी आप एक्स लिख दीजिए, है ना, एक्स नेगेटिव। तो देखो वो कह रहा है कि benzene diazonium salt has more boiling weight than alkyl diazonium salt, मतलब बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट का जो अणुभार है वो ज्यादा है, इसमें वेट ज्यादा है, कि इसके पास में कार्बन कम होंगे इसके पास ज्यादा होंगे, ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं है। इसके बेस पे अपने इसको डिटेक्ट नहीं कर सकते। बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट एक एरोमेटिक है, नहीं ऐसा नहीं है कि ये एलिफेटिक है, इसमें एरोमेटिसिटी नहीं है, इसमें एरोमेटिसिटी है, ये तो एक रिंग का करेक्टर हो गया। जबकि बात अपने कर रहे हैं इस N2 का, ये N2 आपको पता है कि N2 जितना अच्छे तरीके से बेंजीन के साथ में अटैच रहेगा उतना ही वो अच्छा स्टेबल काउंट होगा, है ना। तो due to resonance C N bond in benzene diazonium salt as double bond character, देखो इसमें रेजोनेंस आता है, ऐसे रेजोनेंस आएगा तो यहाँ क्या होगा, आपको डबल बॉन्ड करेक्टर मिलेगा यहाँ इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ जो सी एन बॉन्ड है, सी एन बॉन्ड जो है उसके अंदर डबल बॉन्ड करेक्टर आ गया ड्यू टू रेजोनेंस। अब डबल बॉन्ड करेक्टर आएगा तो ये आपका वैसे जो N2 होता है ये गुड लिविंग ग्रुप होता है, तो कुछ समय के लिए ये स्टेबल हो जाएगा। अब देखना एनसीईआरटी में दे रखा है कि बेंजीन डायजोनियम जो सॉल्ट है उसको बना के आप स्टोर नहीं कर सकते, है ना। जब भी इसको यूज करना होता है तो आप इसका प्रिपरेशन कीजिए और इसको यूज कर लीजिए, तो आप इसको स्टोर नहीं कर सकते। हाँ बस बना, बनाया और इसको यूज कर लिया, क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड करेक्टर की वजह से ये शॉर्ट टाइम के लिए स्टेबल रह सकता है, है ना। तो अपने लिए आंसर क्या होगा इसमें, थर्ड आंसर होगा। तो बिल्कुल ये एक सिंपल सा कंसेप्ट है, जनरली अपने पढ़ते हैं और एक इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Which following nitrogen containing compound reduce to amine by S N plus S C L. देखो अमाइन का प्रिपरेशन का ये फर्स्ट रिएक्शन है, अमाइन प्रिपरेशन का ये अपना फर्स्ट रिएक्शन है। जब अपने अमाइन बनाते हैं एनसीईआरटी में तो अपना फर्स्ट रिएक्शन यही मिलता है कि नाइट्रो को रिड्यूस करा के अपने एन एच टू बना लेते हैं। वहाँ S N plus S C L भी यूज कर सकते हैं, F E plus S C L भी अपने यूज कर सकते हैं। बट ये कह रहा है कि रिड्यूस अपने किन किन को कर सकते हैं। देखिए इसका जो थोड़ा सा मैकेनिज्म अपने देखते हैं क्या है कि जैसे नाइट्रो ग्रुप है, नाइट्रो ग्रुप इस टाइप से ऐसे मिलेगा अपने को, ये नाइट्रो ग्रुप जो है ये इधर ऑक्सीजन, जब आप इसको रिड्यूस करोगे एस एन और प्लस में एस सी एल, तो ये क्या करते हैं, नेसेंट हाइड्रोजन रिलीज करेगा। ये वाला जो ग्रुप है S N C L two में चेंज होगा और नेसेंट हाइड्रोजन रिलीज करेगा, वो नेसेंट हाइड्रोजन से ये रिड्यूस होगा। तो इसका क्या है कि ये जो ऑक्सीजन है ये यहाँ से एलिमिनेट हो जाएगा। एलिमिनेट होने के बाद में एक बार ये इसमें चेंज होगा, एक बार ये नाइट्रोसो में चेंज होगा ऐसे, मतलब आपका नाइट्रो किस में चला जाएगा, आर एन ओ में चला जाएगा, है ना। आर एन ओ में चला जाएगा तो आर एन ओ फिर रिड्यूस होगा, फिर रिड्यूस होगा तो किस में चला जाएगा, ये आर पाई बॉन्ड ब्रेक होगा, एन एच और उसके बाद में यहाँ आ जाएगा आपका ओ एच। ये हाइड्रोक्सिल अमाइन में चेंज हो गया, मतलब कि इसमें आ गया। ये फिर रिड्यूस होगा, फिर रिड्यूस होने के बाद में एक एच इधर आएगा, एक एच इधर आएगा, तो आपका यहाँ आर एन एच टू और प्लस में क्या आ जाएगा एच टू ओ, ऐसे ये बनेगा इसमें। तो अब आप देखिए कि आप सीधा नाइट्रो को एन एच टू में चेंज कर रहे हैं ऐसे, है ना। नाइट्रो को, इस नाइट्रो ग्रुप को सीधा एन एच टू में चेंज करते हैं, सीधा एन एच टू में चेंज करते हैं, तो ये आपके क्या रहते हैं, इंटरमीडिएट रहते हैं ऐसे, है ना। तो थोड़ा सा अपने को ध्यान देना है कि ये सीधा कैसे चेंज हो गया, इसके ऑक्सीजन कैसे हटे, क्या सीधा कोई और फंक्शनल ग्रुप आते हैं कि नहीं आते हैं। तो ये सभी आते हैं, नाइट्रो, नाइट्रो से स्टार्ट हुआ तो नाइट्रोसो, नाइट्रो से हाइड्रोक्सिलामाइन। तो इसका मतलब ये होगा कि अगर मैं S N plus S C L use करूंगा तो क्या होगा कि सारे के सारे रिड्यूस हो जाएंगे, है ना। अब मैं रिएक्शन चाहे नाइट्रो से स्टार्ट करूं, चाहे मैं रिएक्शन नाइट्रोसो से स्टार्ट करूं या नाइट्रो से स्टार्ट करूं या फिर हाइड्रोक्सिल अमाइन से स्टार्ट करूं, सबके सब क्या होंगे, अमाइन में रिड्यूस हो जाएंगे, ठीक है। तो ये थोड़ा नाइट्रो टू एन एच टू का थोड़ा सा मैकेनिज्म अपने ध्यान रखेंगे तो इसको अपने सॉल्व कर सकते हैं, है ना। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये which is following saccharide is in D configuration. आपको पता है कि कायरल कार्बन का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आर और एस होता है, वो एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन है। एक रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन होता है जिसको कैपिटल डी और कैपिटल एल से रिप्रेजेंट करता है। तो निम्न में से कौन से सैकेराइड का विन्यास है वो डी है, है ना। तो जनरली देखो अपने बायोमोलिक्यूल में क्या देखते हैं, बायोमोलिक्यूल में अपने को एक स्ट्रक्चर मिलता है फिशर प्रोजेक्शन, यहाँ आपका एल्डिहाइड है और यहाँ ओ एच है और यहाँ एच है और यहाँ क्या है C H two O H है, इस तरीके से ये।
तो C H O H O H और C H two O H है। तो अब ये राइट हैंड साइड में दे रखा है तो कैपिटल डी, और लेफ्ट हैंड साइड में दे रखा है तो कैपिटल एल, ठीक है। बट यहाँ तो थोड़ा सा अब जैसे ये सही दे रखा है, है ना, इसी के अकॉर्डिंग दिया है, तो ये तो डी है ही, ये फर्स्ट वाला तो डी है ही, ये वाला जो है इसमें देखो इसने ऊपर नीचे किया है, इसमें ऊपर नीचे किया है, ये ट्राइग्लिसराइड का स्ट्रक्चर है। तो अपने पर कैसे चेक करें, देखो इसका OH इधर उधर कर सकता है, बट इसका जो एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन है उसको चेंज नहीं कर सकता ये। मतलब अगर मैं इसको कैलकुलेट करूं इसका कॉन्फ़िगरेशन, तो क्या होगा मेरे लिए, यहाँ जो H है वो OH है वो वन होगा, इधर C डबल बॉन्ड O है, इधर सिंगल ही ऑक्सीजन है, तो ये टू होगा, ये थ्री होगा, ये फोर्थ होगा। तो क्या रोटेशन बन रहा है इसमें, ये रोटेशन इसमें एंटी क्लॉकवाइज बन रहा है। एंटी क्लॉकवाइज में आपको पता है कि H अगर ऊपर या नीचे है तो एंटी क्लॉकवाइज क्या होगा, S होगा। तो ये मेरा कॉन्फ़िगरेशन कौन सा हो जाएगा, आर कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा ऐसे। मतलब आर वाला है वो डी है, कहने का मतलब आर वाला है वो डी है। अब मैं इसका कॉन्फ़िगरेशन देखूंगा तो ये वन है और सॉरी ये वन है और ये टू है और ये थ्री है, तो इसका वन टू, तो इसका भी कॉन्फ़िगरेशन क्या आ रहा है, आर आ रहा है, तो ये भी मेरे लिए क्या है, डी है। इसका कॉन्फ़िगरेशन देखूं, ओ एच ये वन है, इधर सी एच ओ ये टू है और इधर ये थ्री है, तो क्या रहा one two three, but clockwise है, बट एच यहाँ है तो इसका आएगा एस, मतलब ये एल वाला है, ये एल वाला है। फिर सुन लिए ध्यान से, अगर आपको इधर ऊपर नीचे कर दे ऑक्सीजन तो आप फिर कैसे बताओगे right hand side left hand side कैसे करेंगे, तो आप उसका एब्सोल्यूट कॉन्फ़िगरेशन परम विन्यास है उसका कैलकुलेट कीजिए, ठीक है। परम विन्यास मतलब आर है तो डी, एस है तो एल, तो इसके अकॉर्डिंग आपका फर्स्ट और सेकंड ये दोनों आ रहे हैं, तो ये इसमें ए और बी, तो अपना कौन सा आंसर आ जाएगा, अपना आंसर आ जाएगा थर्ड, थर्ड अपना आंसर होगा ए और बी, ये दोनों के दोनों डी कॉन्फ़िगरेशन वाले हैं। ओके, तो उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल क्लियर हुआ होगा। Thank you. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये बीटा डी ग्लूकोपायरेनोज बताना है आपको, बीटा डी है ना, तो डी तो आपको पता है कि डी ग्लूकोज के कॉन्फ़िगरेशन रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन को शो करता है, है ना। बीटा डी, बीटा और अल्फा ये एनोमर्स होते हैं। तो बीटा देखो ये जो हावर स्ट्रक्चर दी गई है अपने को वन टू थ्री फोर में जो है वो हावर स्ट्रक्चर है। हावर स्ट्रक्चर को अपने कैसे पुट कर पाते हैं, देखो कि जो राइट हैंड साइड में आपको दिखते हैं ना वो नीचे की तरफ आते हैं, और लेफ्ट हैंड साइड में होंगे तो वो आपको ऊपर की तरफ नजर आएंगे। तो बीटा में आपको पता है कि ओ एच है वो अपने को लेफ्ट हैंड साइड में दिखता है, तो ओ एच ऊपर होना चाहिए, तो सब में ऊपर है, है ना, तो ये वाला। बट इसके पास वाला जो कार्बन है सेकंड, ये सेकंड कार्बन है, इसका क्या होना चाहिए, सेकंड कार्बन। तो सेकंड कार्बन का क्या होना चाहिए कि वो तो राइट हैंड साइड में होना चाहिए, तो इसने तो ऊपर की तरफ ही कर रखा है, तो ये तो अपना आंसर नहीं होगा। ये देखो ये यहाँ सही दे रखा है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है। थ्री वाला आप देखना, थ्री वाले में लेफ्ट हैंड साइड में जाता है, OH ग्रुप है वो लेफ्ट हैंड साइड में जाता है। लेफ्ट हैंड साइड का जाने का मतलब है कि ये OH ऊपर की तरफ होना चाहिए, तो ये स्ट्रक्चर भी अपना क्या होगा, इनकरेक्ट हो गया। ये OH ऊपर की तरफ है, फिर नीचे की तरफ है, फिर ऊपर की तरफ है, फिर नीचे की तरफ है, और ये सी एच टू ओ एच, ये, ये अपना बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। यहाँ OH इधर दे दिया, ये OH इधर है, ये इधर, बस यहाँ चेंज कर दिया। सी फोर पे चेंज करते ये, ये तो एक गैलेक्टोज का स्ट्रक्चर बन गया, तो ये भी अपना आंसर नहीं होगा। तो इसमें अपना कौन सा थर्ड आंसर। बस आपको अल्फा और बीटा में हावर स्ट्रक्चर का थोड़ा सा कॉन्फ़िगरेशन है वो ध्यान देना होगा, फिर इस टाइप के क्वेश्चंस बिल्कुल अपने लिए इजी रहेंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जी। Which following reaction show cyclic structure of glucose, and निम्न में से कौन सी अभिक्रिया है जो ग्लूकोज की चक्रीय संरचना को दर्शाती है। अब चक्रीय स्ट्रक्चर को दर्शाने का मतलब यह है कि आपको एल्डिहाइड की अनुपस्थिति को बताना है, मतलब ऐसी रिएक्शन शो करनी है which show absence of aldehyde function group. We aldehyde नहीं आना चाहिए, इसका मतलब वहां एल्डिहाइड रिएक्शन नहीं करे, तो रिएक्शन कहाँ नहीं करेगा। वो कह रहा है कि नेगेटिव शिफ्ट टेस्ट, इसका मतलब ये हो गया कि शिफ्ट टेस्ट जो है वो एल्डिहाइड फंक्शन ग्रुप होता है, ये नहीं दे रहा है, इसका मतलब ये एल्डिहाइड की एब्सेंस को शो कर रहा है, और एल्डिहाइड की एब्सेंस का मतलब है कि वो साइक्लिक स्ट्रक्चर को शो कर रहा है, क्योंकि साइक्लिक स्ट्रक्चर में आपने देखा होगा एल्डिहाइड नहीं है, है ना। ये अब देखिए मैं बता रहा हूँ आपको, जैसे ये देखिए कहाँ एल्डिहाइड है, ये प्रीवियस का जो क्वेश्चन है अपना, ये सेवन, ये सेवनटीन है ना, इसमें देखो कहाँ एल्डिहाइड है, नहीं है ना, तो बस अपने को एल्डिहाइड की एब्सेंस को शो करना है ये, ठीक है। तो एल्डिहाइड की एब्सेंस को आप शो करोगे ये। फिर लिख रहा है कि does not give addition product with N A H S O three. ये एल्डिहाइड कीटोन में आपने पढ़ा होगा सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ में वो क्रिस्टल्स का प्रिपरेशन करता है। This reaction is used in a purification of aldehyde and ketone. तो बेटी ये रिएक्शन नहीं कर रहा, इसका मतलब ये एल्डिहाइड की एब्सेंस को शो कर रहा है। नेक्स्ट कह रहा है कि it is penta acetate compound does not react with addition with HCN। इसका जो पेंटा एसीटेट यौगिक है ग्लूकोज का, आपने कंफर्म रिएक्शन में देखा होगा, अपने एसिटिक एनहाइड्राइड से रिएक्शन करवाते हैं, पेंटा एसीटेट का प्रोडक्ट बनता है, तो वो क्या शो करता है कि इसमें इसके पास में पांच हाइड्रोक्सी ग्रुप फंक्शन ग्रुप है। तो उस पेंटा एसीटेट का जब अपने HCN के साथ रिएक्शन करते हैं तो वो योग नहीं देता, इसका मतलब उसमें एल्डिहाइड नहीं है, ठीक है। कहने का मतलब ये हो गया कि आपको ऐसे रिएक्शनों को सिलेक्ट करना है जो एल्डिहाइड में होती हैं, बट जनरली क्या होगा कि वो शो नहीं कर पाएगा, शो नहीं कर पाएगा तो मतलब एब्सेंस ऑफ एल्डिहाइड शो कर रहा है, एब्सेंस ऑफ एल्डिहाइड का मतलब साइक्लिक स्ट्रक्चर को शो कर रहा है। तो ये टोटल रिएक्शन जो है ये अपने एनसीईआरटी में दे रखा है, जब वो ग्लूकोज की साइक्लिक स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन करता है उससे पहले वो बताता है कि ये जो रिएक्शंस है, विच रिएक्शंस है show the absence of aldehyde functional group in glucose reactions, है ना। तो इसमें फोर्थ अपना आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Glucose give saccharic acid with concentrate HNO3, which type of reaction and confirm that. Which type of reaction, एक तो आपको ये बताना है कि टाइप ऑफ रिएक्शन कौन सा है, दूसरा ये बताना एंड कंफर्म दैट, वो किसको कंफर्म कर रहा है, है ना। तो ग्लूकोज सांद्र HNO3 के साथ सैकरिक अम्ल देता है, निम्न में से कौन सी अभिक्रिया तथा अभिक्रिया पुष्टि करती है। अब देखिए ये जो सांद्र HNO3 होता है ना, ये it is a strong acid as well as a strong oxidant. यही अपने कंसेप्ट H2SO4 के साथ में देखते हैं, वो स्ट्रॉन्ग एसिड भी है और स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडेंट भी होता है, है ना। तो देखिए ऑक्सीडेशन होगा बिल्कुल, देखो जनरली रिएक्शन में लिख देता हूँ सैकरिक एसिड के कैसे होगा। जैसे यहाँ एल्डिहाइड है और यहाँ आपका जो CH है उसको अपने OH इस तरीके से 4 टाइम शो करते हैं और यहाँ आ गया अपना CH2OH। जब मैं इसका रिएक्शन लिखूंगा HNO3 के साथ में तो ये आपका COH में चेंज हो जाएगा, है ना। तो यहाँ आपका आ जाएगा CHOH ये 4, और इधर भी जो है वो COH में चेंज हो जाएगा ऐसे। ये सैकरिक एसिड होता है, है ना। तो रिएक्शन तो क्या है, ऑक्सीडेशन टाइप का है। अगर आपका एल्डिहाइड है वो COH में जा रहा है तो इसका मतलब ऑक्सीडेशन हुआ है, है ना। तो ऑक्सीडेशन है, ऑक्सीडेशन है, ऑक्सीडेशन, नाइट्रेशन, ये, ये फोर्थ आंसर नहीं है, नाइट्रेशन नहीं होगा। नाइट्रेशन का मतलब तो ये होता है कि NO2 group का एडिशन, ये NO2 group का एडिशन नहीं है। फिर कह रहा है कि oxidation glucose contains one aldehyde group, नहीं, है ना, एल्डिहाइड ग्रुप नहीं, इसको नहीं शो करेगा ये, है ना। एल्डिहाइड के लिए अपने अलग टेस्ट Br2 का टेस्ट करवाते हैं, ठीक है ये। और ग्लूकोज कंटेन 5 हाइड्रोक्सी ग्रुप, इसके लिए अपने एसिटिक एनहाइड्राइड से रिएक्शन करवाएंगे या एसिटाइल क्लोराइड से रिएक्शन कराएंगे, जिससे पेंटा एसिटेट का प्रिपरेशन होता है। ग्लूकोज कंटेन्स 1 प्राइमरी अल्कोहल, ये, ये अपने लिए करेक्ट है, 1 प्राइमरी अल्कोहल। इसकी प्रेजेंस को एनसीईआरटी में देखना, इसकी प्रेजेंस को शो करता है। HNO3 के साथ रिएक्शन करवाने का इसका मेन पर्पज ये है, एल्डिहाइड को नहीं शो करता, इसको शो करता है ये। और ध्यान रखना है कि HNO3 जो है ये ओनली 1 डिग्री को ही ऑक्सीडाइज करेगा। आप देखो इसके अंदर 2 डिग्री अल्कोहल तो है ही ना इसके अंदर, बट कहाँ उसको ऑक्सीडाइज कर रहा है, नहीं कर रहा। ये ओनली 1 डिग्री अल्कोहल को ही ऑक्सीडाइज करेगा ये। तो ऑक्सीडेशन है और ग्लूकोज कंटेन्स 1 प्राइमरी अल्कोहल, तो ये अपना थर्ड आंसर हो जाएगा इसके अंदर। ओके स्टूडेंट्स, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which following sugar are reducing. Reducing मतलब अपचायक शर्करा कौन कौन सी है। देखिए अपचयन शर्करा का मतलब क्या है, जैसे आप टोलन से रिएक्शन कराओगे या फेलिंग से रिएक्शन कराओगे तो टोलन और फेलिंग क्या होते हैं, ऑक्सीडेंट्स होते हैं। वो क्या करते हैं, एल्डिहाइड को कार्बोक्सिलिक एसिड में चेंज करते हैं। ये तो आपने बताया है किसके रेस्पेक्ट में, एल्डिहाइड के रेस्पेक्ट में, कि एल्डिहाइड ऑक्सीडाइज होगा। और जो अब बता, अब टोलन के रेस्पेक्ट में अपने देखेंगे तो टोलन क्या होगा, रेड्यूस होगा। तो आप कह सकते हो टोलन एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज कर रहा है और एल्डिहाइड जो है वो टोलन को रेड्यूस कर रहा है, है ना, मतलब रेड्यूस कर रहा है उसको। तो अब इसमें अपने को शुगर के रेस्पेक्ट में दिया तो शुगर टोलन को रेड्यूस कर रही है, मतलब टोलन के साथ रिएक्शन होगा, फेलिंग के साथ रिएक्शन होगा। देख ये देखते हैं अपने ग्लूकोज, ये एक मोनोसैकेराइड्स होता है। मोनोसैकेराइड्स में आपको पता है फंक्शनल ग्रुप फ्री रहते हैं, तो वो क्या करेंगे, रिएक्शन करेंगे। स्टार्च है, ये रिएक्शन नहीं कर पाएगा स्टार्च, क्योंकि स्टार्च में आपको पता है पॉलीमर होता है, तो फंक्शनल ग्रुप्स क्या करते हैं, आगे बॉन्डिंग करता रहता है कंटिन्यू, है ना, ये तो ये नहीं कर पाएंगे। माल्टोज, माल्टोज में क्या होता है कि ये डाइसैकेराइड्स है माल्टोज ग्लूकोज का, तो इसमें एक ग्लूकोज का C1 और एक ग्लूकोज का C4, ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। अब आप ये देखिए कि जो C4 वाला जो ग्लूकोज आपने यूज किया है उसका C1 free है, C1 free है, और C1 ही अपना एल्डिहाइड है। एल्डिहाइड है तो क्या करेगा, ये रिड्यूसिंग शुगर होगा, ये टोलन से रिएक्शन करेगा, उसको रिड्यूस करेगा। सुक्रोज, सुक्रोज में सुक्रोज नॉन रिड्यूसिंग शुगर होता है, कैसे, इसमें भी ये अल्फा ग्लूकोज और बीटा फ्रैक्टोज होता है। तो ग्लूकोज का C1, इन सुक्रोज की बात कर रहा हूं, है ना, ग्लूकोज का C1 और फ्रैक्टोज का C2, तो फ्रैक्टोज का C2 क्या है, फंक्शनल ग्रुप है, फ्रैक्टोज का जो C2 है वो कीटोन होता है, और एल्डिहाइड इसमें ग्लूकोज का जो एल्डिहाइड है वो C1 होता है। तो दोनों के दोनों फंक्शनल ग्रुप क्या कर रहे हैं, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड बना रहे हैं। वो ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड बना रहा है तो ना तो यहाँ एल्डिहाइड शो होगा ना यहाँ कीटोन शो होगा, तो ये नॉन रिड्यूसिंग हो गया, तो ये भी अपना आंसर नहीं होगा। फ्रैक्टोज है ना, fructose monosaccharide, all monosaccharide reducing होता है, है ना, रिड्यूसिंग। लैक्टोज, लैक्टोज में आपको पता है बीटा गैलेक्टोज, बीटा गैलेक्टोज का C1 और बीटा ग्लूकोज का C4, इसका C4 use किया है तो इसका C1 free है तो ये रिड्यूसिंग होगा, मतलब ये भी रिड्यूसिंग ये भी reducing. Maltose reducing, cellulose polymer non reducing, तो अपना आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड अपना इसमें आंसर हो जाएगा। अपने को सारे देखने हैं, इसमें पूछा रिड्यूसिंग शुगर, तो अपने को सारे देखने पड़ेंगे, है ना, एक कर रहा है एक नहीं कर रहा वो अपना आप इसमें आंसर नहीं होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये how many number of chiral carbon in alpha glucose, alpha glucose में किरेल कार्बन की संख्या आपको बतानी है कितनी होगी, है ना। तो देखो एक तो मैं ऐसे शो करूं कि डी ग्लूकोज, है ना, देखिए एक मैंने ऐसे शो कर दिया डी ग्लूकोज, और एक मैं लिख रहा हूं कि अल्फा ग्लूकोज या बीटा ग्लूकोज, तो इसमें दोनों में डिफरेंस क्या है। ये मैं एलिफेटिक स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूं, ये मैं साइक्लिक स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूं। एलिफेटिक स्ट्रक्चर में क्या है, एलिफेटिक स्ट्रक्चर में जैसे यहां आपका एल्डिहाइड, यहां आपका OH, H और इधर H, OH, है ना, फिर इधर OH, फिर H, और फिर इधर ओ OH और H और फिर आ जाएगा आपका C S two O H. तो वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स। तो इसमें कौन कौन से कायरल हैं? ये कायरल है, ये कायरल है, ये कायरल है, ये कायरल है। बट जब साइक्लिक स्ट्रक्चर बनता है, जब साइक्लिक स्ट्रक्चर बनता है तो ये भी कायरल बन जाता है, है ना। अगर वो आपसे पूछ रहा है D glucose, in D glucose, in D glucose के अंदर नंबर ऑफ कायरल कार्बन कितना है? Four. But in alpha glucose में नंबर ऑफ कायरल कार्बन कितने होंगे? फाइव होंगे, है ना। क्यों? क्योंकि एल्डिहाइड वाला भी क्या करता है, हेमी एसिटेल स्ट्रक्चर बना लेता है। ग्लूकोज का जो साइक्लिक स्ट्रक्चर होता है वो हेमी एसिटेल स्ट्रक्चर होता है, है ना, इसलिए तो इसमें नंबर ऑफ कायरल कार्बन फाइव आएंगे। ओके स्टूडेंट, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये two amino acids are linked by, two amino acids are linked by peptide bond is, है ना, दो अमीनो एसिड पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़े रहते हैं जो कि है। अब देखिए अपने एक एग्जांपल लिखते हैं पेप्टाइड बॉन्ड का। तो ये अल्फा अमीनो एसिड है आपका, यहाँ एन एच टू, ठीक है, और इधर आ जाएगा आपका कार्बोक्सिलिक एसिड, और इधर मैंने एक और ग्रुप लिख दिया, है ना, कार्बोक्स, ये अमीनो ग्रुप, ये इधर आ गया एक अमीनो। तो अब इन दोनों में रिएक्शन होगा, इसका H और इसका OH एलिमिनेट होगा, तो क्या होगा यहाँ आर सी एच और यहाँ एन एच टू आ गया, और यहाँ आ जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ और प्लस में इधर एन एच, ओके, और इधर सी एच और इधर आर, और ये आ जाएगा आपका सी ओ एच। तो अब आप ये देखिए जो आपका पेप्टाइड बॉन्ड बना है वो ये है, है ना, ये पेप्टाइड बॉन्ड है आपका, ये वाला C double bond O N H. तो ये क्या है पेप्टाइड बॉन्ड, ये क्या है, ये अमाइड है, है ना, ये क्या है, अमाइड है। तो अपना आंसर क्या होगा, ए अमाइड। एस्टर नहीं होगा, ईथर, ईथर ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड्स को अपने रिप्रेजेंट करते हैं, तो अपना आंसर इसमें फर्स्ट हो जाएगा। तो बिल्कुल जनरल सा क्वेश्चन है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो question number twenty three, where does the water present in the egg go after boiling the egg, है ना, अंडे में उपस्थित जल उबालने के बाद वो कहाँ चला जाता है। ये अपने एनसीईआरटी में आपको टेक्स्ट क्वेश्चन में मिलेगा क्वेश्चन, है ना। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन मुझे लगा तो मैंने इसको दिया। तो during boiling water broken down into H positive O H negative भी, आप जब अंडे को बॉइल करते हैं तो उसका जो वाटर है वो एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव में टूट जाएगा ये। तो ऐसा करने से तो क्या होगा कि वो इधर उधर तो, तो नहीं जाएगा ना। तो water goes to outside for boiling from the egg, भी उबालने के दौरान जो जल है वो अंडे से बाहर चला जाता है, ऐसा नहीं होगा तो क्योंकि जो उसका जो वाइट कवर जो होता है उसमें से कुछ भी क्रॉस नहीं हो सकता, है ना, मतलब बाहर से कुछ भी अंदर नहीं जा सकता, अंदर से कुछ बाहर नहीं आ सकता। तो ये पॉइंट भी अपना क्या होगा, सही नहीं है।
नेक्स्ट कह रहा है during denaturation of protein water is used, है ना, ये इसके अंदर अपना करेक्ट आंसर होगा। उबालने के दौरान जल भस्म हो जाता है, या मतलब बर्न द बॉइलिंग, मतलब ज़्यादा बॉइल करोगे तो वो नष्ट हो जाएगा, तो ये भी अपना नहीं, तो अपना आंसर कौन सा रहेगा इसमें, थर्ड आंसर रहेगा। During denaturation of protein water is used. आपने पढ़ा होगा कि जब एल्ब्यूमिन प्रोटीन है अंडे का, जब अपने उसको बॉईल करेंगे, टेम्परेचर हाई करेंगे, तो वो प्रोटीन क्या होगी, वो प्रोटीन ब्रेक होगी, ब्रेक होगी तो वो क्या करेगा, उस वाटर को यूज कर लेता है। इसलिए कच्चा अंडा जब अपने तोड़ते हैं तो वो सेमी सॉलिड टाइप का होता है, और जब उबालने के बाद अपने देखते हैं तो वो सॉलिड टाइप हो जाता है, है ना। तो वो वाटर जो भी है वो उसको यूज कर लेता है, उस प्रोटीन का जब डीनेचुरेशन होगा, है ना, तो उसको वो यूज कर लेगा, तो डीनेचुरेशन इसमें अपना आंसर आ जाएगा, तो इसमें थर्ड आंसर आ जाएगा, है ना। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये विटामिन आर, बिल्कुल सिंपल सा इजी सा question. Vitamin are organic compounds हैं, प्रोटीन है, अमीनो एसिड है, हार्मोन्स हैं, तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं ये विटामिन जो होते हैं, है ना, ये अपने कार्बनिक यौगिक होते हैं, विटामिन जो होते हैं कार्बनिक यौगिक होते हैं, है ना। प्रोटीन जो होते हैं वो अमीनो एसिड के पॉलीमर्स होते हैं, ये है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जी। Which vitamin is water soluble and stored in our body, है ना, कौन सी विटामिन जो है जल घुलनशील है और हमारे शरीर में स्टोर्ड होती है। देखिए अपने क्लासिफिकेशन देखते हैं तो वो ओनली सॉल्युबिलिटी के बेस आता है। ए डी ई की जो है फैट सॉल्युबल है तो वाटर इनसॉल्युबल हो जाएंगी, जो वाटर इनसॉल्युबल है फैट सॉल्युबल है तो फैट सॉल्युबल होकर अपनी बॉडी में स्टोर्ड हो जाती हैं। बट जो विटामिन सी और बी ग्रुप की विटामिन होती हैं वो क्या होती हैं कि वाटर सॉल्युबल होती हैं, तो अपने वाटर में अपनी बॉडी में जो क्या है कि स्टोर नहीं हो पाती। बट इसमें एक एक्सेप्शन है विटामिन बी ट्वेल्व, है ना, ये वाटर सॉल्युबल है बट अपनी बॉडी में स्टोर्ड होती है। ये तो बिल्कुल सिंपल सा जनरल सा क्वेश्चन है एनसीईआरटी का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है न्यूक्लियोसाइड कंटेंट्स, है ना, न्यूक्लियोसाइड कंटेंट्स। तो न्यूक्लियोसाइड्स में क्या होगा कि आपने देखा होगा न्यूक्लियोटाइड के थ्री कंपोनेंट्स होते हैं, एक राइबोस शुगर होता है, एक एच थ्री फोर होता है, एक नाइट्रोजन कंटेनिंग बेस होता है। जब तीनों अटैच हो जाते हैं तो न्यूक्लियोटाइड बन जाता है, न्यूक्लियोटाइड से फिर पॉलीन्यूक्लियोटाइड और उससे न्यूक्लिक एसिड। तो सबसे पहले क्या होता है कि जो कॉम्बिनेशन होता है उससे न्यूक्लियोसाइड बनता है। तो न्यूक्लियोसाइड में राइबोज जो शुगर होती है, है ना, इसमें जो राइबोज शुगर होती है उसमें जो सी वन कार्बन है इस टाइप से बीटा होता है ये, तो इसमें इस टाइप से इसका स्ट्रक्चर होता है, यहाँ ओ एच एच ऐसे, और ये एच और ये आपका C H two O H आ जाएगा ऐसे, है ना, ये ऑक्सीजन यहाँ, ये। तो इसमें देखो यहाँ अटैच होता है नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड, तब ये क्या बनता है, न्यूक्लियोसाइड बनता है। तो ribose sugar attach to S three four C one carbon, ये इनकरेक्ट हो गया। Ribose sugar attach to base C five carbon, C five carbon पे नहीं होगा। Ribose sugar attach to S three four S C five carbon, ये नहीं होगा। Ribose sugar attach to base on C one carbon, ये अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ, है ना। यहाँ नाइट्रोजन जो बेस है, है ना, एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन, इस टाइप से, तो वो जब यहाँ एड होंगे सी वन कार्बन के ऊपर तो न्यूक्लियोसाइड का प्रिपरेशन होता है। और फिर S three P O four C five carbon पे अटैच होगा तो न्यूक्लियोसाइड है वो न्यूक्लियोटाइड में चेंज हो जाता है। तो ये अपना सिंपल सा क्वेश्चन था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Correct statement about structure of protein. Protein की स्ट्रक्चर रिलेटिव अपने को सही कथन देखना है। तो फर्स्ट क्या है कि in one degree structure of protein amino acids are linked by peptide bond. Protein की जो वन डिग्री संरचना है उसमें अमीनो एसिड जो है वो पेप्टाइड बंध से जुड़े रहते हैं। बिल्कुल ये अमीनो एसिड का एक स्पेसिफिक सीक्वेंस होता है, इसमें अपने ऐसे नहीं अपनी मर्जी से अपने इधर उधर नहीं कर सकते, ये एक स्पेसिफिक सीक्वेंस होता है। नेक्स्ट चलते हैं फाइबर, ये अपना मतलब बिल्कुल करेक्ट है। Fibre and globular proteins are three degree structure, बिल्कुल ये फाइबर ग्लोबुलर प्रोटीन जो होती है थ्री डिग्री स्ट्रक्चर होती है, रेशेदार गोलाकार प्रोटीन जो है। Three degree structure of protein is three degree structure, three D structure, तो ये भी सही है। और थ्री डी स्ट्रक्चर ही बायोलॉजिकल प्रोसेस के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है, बिल्कुल। तो ऑल प्रोटीन्स है फोर डिग्री स्ट्रक्चर, ये इनकरेक्ट है, है ना। सम प्रोटीन्स, कुछ प्रोटीन्स की फोर डिग्री स्ट्रक्चर होती है, सबकी नहीं होती। जैसे अब एग्जांपल अपने एनसीईआरटी में दे रखा है, हीमोग्लोबिन प्रोटीन जो है उसका फोर डी स्ट्रक्चर होता है। तो इसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो इसमें अपना कौन सा आंसर होगा, फर्स्ट अपना इसमें आंसर हो जाएगा, ये अपना आंसर होगा। ओके, तो बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट है, पॉइंट टू पॉइंट थोड़ी चीजों को आप ध्यान रखोगे तो थोड़ा ईजी रहेगा अपने लिए, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Beri beri disease is due to deficiency of, है ना, बेरी बेरी डिजीज किसकी कमी की वजह से हो जाता है। तो देखो जनरली अपने देखते हैं कि विटामिन बी की कमी से होता है, पर विटामिन बी वन भी है, बी टू है, बी सिक्स है, बी ट्वेल्व है, तो कौन सी विटामिन है? तो विटामिन बी वन की कमी की वजह से ये थायमीन, थायमीन को विटामिन बी वन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो राइबोफ्लेविन क्या है, ये आपका विटामिन बी टू है। और जो पायरिडॉक्सिन है ये कौन सा है, ये आपका विटामिन बी सिक्स है। ये तो आपको थोड़ा सा इनके कॉमन नेम भी ध्यान रखने हैं कि vitamin B one, B two, B six और बी ट्वेल्व जो है, है ना। तो इसमें अपना आंसर क्या होगा, फर्स्ट आंसर होगा। तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एंजाइम्स आर, तो एंजाइम्स आपको पता है एंजाइम्स प्रोटीन होते हैं, जनरली अपने पढ़ते हैं प्रोटीन्स होते हैं और बायोकैटालिस्ट होते हैं। और हर रिएक्शन के लिए जो एंजाइम्स होते हैं वो क्या होते हैं, स्पेसिफिक होता है। कोई भी एंजाइम कहीं भी नहीं जा सकता, मतलब एक स्पेसिफिक रिएक्शन के पर्पज से ही वो यूज होता है और उसी में ही अपने उसको यूज करते हैं। तो enzymes are globular proteins, biocatalyst, enzyme are specific for a particular reaction. तो ऑल ऑफ these अपना क्या होगा, यहाँ अपना आंसर आएगा ऑल ऑफ these. Enzyme जो होते हैं वो गोलाकार प्रोटीन मतलब थ्री डी स्ट्रक्चर और जैविक उत्प्रेरक होते हैं और अभिक्रिया के लिए विशिष्ट होते हैं। तो अपना आंसर होगा इसमें उपरोक्त सभी, है ना। तो बिल्कुल सिंपल सा एनसीईआरटी क्वेश्चन ये।
प्रोटीन इज पॉलीमर ऑफ, है ना, देखो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, प्रोटीन इज पॉलीमर ऑफ, है ना, भाई अपने को पता है अमीनो एसिड का होता है, है ना, तो अपने को ये देखना है कि कौन से अमीनो एसिड्स होते हैं। तो अमीनो एसिड्स अल्फा होते हैं, ये भी अपने को पता है पॉलीमर ऑफ अल्फा। लेकिन क्या होते हैं कि अमीनो एसिड में जैसे मेन फंक्शनल ग्रुप है वो इस तरफ रह गया, है ना, रिमेनिंग कार्बन चेन यहाँ आ गई। एन एच टू ग्रुप अगर मैं इधर पुट करूंगा तो ये कौन सा है, ये डी वाला है। अगर मैं यहाँ एन एच टू ग्रुप को लेफ्ट हैंड साइड में पुट करूंगा तो ये कौन सा बन जाएगा, ये आपका इस टाइप से ऐसे, तो ये है ना, ये आपका बन गया एल। तो कौन सा होता है, डी वाला होता है कि एल वाला होता है, ये देखना है अपने को। अल्फा अमीनो एसिड होते हैं, ये सही है, अमीनो एसिड होते हैं, अमीनो एसिड में अल्फा अमीनो एसिड होते हैं, ये नेचुरल होते हैं। इनमें कौन सा होगा, तो इनमें कौन सा होगा अभी, इसमें आप देखना, इनमें ये होता है एल वाला, है ना, एल वाला होता है। तो अपना करेक्ट आंसर क्या रहेगा, सेकंड। बस ये इसी पर्पज से दिया गया है कि आप अमीनो एसिड का डी और एल कॉन्फ़िगरेशन है वो थोड़ा सा ध्यान रखें कि डी और एल कॉन्फ़िगरेशन कैसे आ रहा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जी। Which following polymer is copolymer, है ना, कोपॉलीमर और होमोपॉलीमर ये दोनों एडिशन और कंडेंसेशन दोनों में आ सकते हैं। तो जो कोपॉलीमर है इसका मतलब है कि जो उसकी रिपीटिंग यूनिट है ना उसके अंदर मोनोमर यूनिट एक से ज्यादा यूज हुई है। तो आप देखो ब्यूना एस है ना, तो ब्यूना एस के अंदर क्या है, एक तो ब्यूटा वन थ्री डाइन यूज करते हैं और स्टायरीन यूज करते हैं, तो को हो गया। ब्यूना एन, यही ब्यूटा वन थ्री डाई इन और एक्राइलोनाइट्राइल, तो ये भी हो गया। डेक्रोन टेरेलिन होता है, तो इसमें भी इथाइलिन ग्लाइकोल और टेरेप्थैलिक एसिड होता है, तो सारे के सारे को हैं, तो ऑल ऑफ दी जिसमें अपने लिए आंसर हो जाएगा। मतलब सह बहुलक, एक होता है सम, एक होता है सह। सम के अंदर जो मोनोमर यूनिट होती है वो एक ही होती है, उसी से ही पॉलीमर बनता है। जबकि को में क्या होते हैं कि जो मोनोमर यूनिट होती है एक अलग इकाइयां होती हैं, वो क्या होती हैं, एक से ज्यादा होती हैं। ओके, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which following is ester polymer. अब देखो एस्टर पॉलीमर अपने को कैसे देखना है, एस्टर पॉलीमर देखो एस्टर पॉलीमर में ये है कि जब एक मोनोमर यूनिट में कार्बोक्सिलिक एसिड और दूसरे में क्या रहेगा OH, तो एस्टर बनेगा। अब यहाँ देखिए PHBV है ना, पॉलीहाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट कोवैलेरेट, तो एस्टर होता है ये, ये वाला, क्योंकि इसमें क्या है कि जैसे अपने देखें कि जो ब्यूट्रेट है उसमें यहाँ देखिए इधर OH और यहाँ सी एच टू और इधर आ जाएगा आपका कार्बोक्सिलिक एसिड ऐसे इस तरीके से, और प्लस में क्या रहेगा कि यहाँ वैलेरिक एसिड है ना, तो वैलेरिक एसिड में यहाँ सी एच और यहाँ आ जाएगा ओ एच और यहाँ आपका सी एच टू और यहाँ C double bond O O H. तो अब देखिए इसमें कौन कौन से फंक्शनल ग्रुप हैं, ये ओ एच है ना, ये वाला, ये carboxylic acid, O H carboxylic acid, तो ये तो एस्टर ही बनाएगा ना।
तो ब्यूना एस क्या होता है, ये, ये तो एडिशन होता है। एस्टर पॉलीमर का मत-, मतलब पता है, ये कंडेंसेशन है, संघनन है, ये कंडेंसेशन है, ये संघनन है एस्टर वाले ये। तो अब इसमें क्या रहेगा, पी एच बी वी और ब्यूना एस, तो ये तो नहीं हो पाएगा, ब्यूना एस आ गया। टेरिलीन और ग्लाइप्टल, ये देखो ये दोनों के दोनों एस्टर होते हैं, टेरिलीन है ना, इथाइलिन ग्लाइकोल होता है ना इसमें, इसमें इथाइलिन ग्लाइकोल होता है दोनों के अंदर ही, दोनों के अंदर ही इथाइलिन ग्लाइकोल होता है, और एक के अंदर वन टू होता है, एक के अंदर one four benzene dicarboxylic acid होता है। ये टेरेप्थेलिक एसिड है, ये आपका टेरिलीन में होता है, और ग्लाइटल में ये वन टू होता है। तो ये दोनों के दोनों क्या है, एस्टर है। ये टेफ्लॉन देखो, टेफ्लॉन ये एडिशनल होता है, एडिशनल टेफ्लॉन, टेट्राफ्लोरोएथीन, तो ये, ये नहीं हो पाएंगे। हाँ डेक्रोन, डेक्रोन मतलब टेरिलीन है, ये है। नाइलॉन सिक्स, ये, ये अमाइड हो गए। नियोप्रीन, नियोप्रीन रबर हो गया और ये, एडिशनल होता है। तो अपना आंसर कौन सा आ जाएगा इसमें, सेकंड अपना आंसर आ जाएगा। ठीक, ठीक है, तो थोड़ा सा इसमें ध्यान देना है अपने को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Correct order of their intramolecular forces. देखो इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस है ना, अपने कैसे ध्यान रखना है, तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि जैसे एक तो आपका थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होता है जो आपको पता बहुत सॉलिड होता है, उसको रिसाइकिल भी अपने नहीं कर सकते। एक थर्मोप्लास्टिक होता है, एक फाइबर और एक इलास्टोमर्स। अपने पास चार हैं, एक इलास्टोमर्स मतलब रबर, रेसे और थर्मोप्लास्टिक जिसको आप जनरली प्लास्टिक से बोल सकते हैं, एक थर्मोसेटिंग आ गया। थर्मोसेटिंग, थर्मोसेटिंग सबसे सॉलिड होता है। तो नाइलॉन सिक्स होता है, ये क्या होता है कि ये फाइबर में कंसिडर हो गया। नियोप्रीन क्या है, ये रबर है, इलास्टोमर्स है। और पॉलीविनाइल पी ए, ये पीवीसी, पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड, ये क्या हो गया, एक टाइप से प्लास्टिक हो गया, है ना। तो सबसे सॉलिड जो होता है ना, इसमें फाइबर अपने कंसिडर करते हैं, है ना, सबसे सॉलिड मतलब सबसे सॉलिड वैसे तो थर्मोसेटिंग होगा, बट यहाँ एग्जांपल नहीं है ना थर्मोसेटिंग का। ये फाइबर है आपका, ये वाला, ये फाइबर है, ये रबर है, नियोप्रीन रबर है। तो सबसे सॉलिड फाइबर हो गया। उसके बाद में कौन सा हो गया, ये प्लास्टिक। उसके बाद में सबसे वीक कौन सा हो गया, सबसे वीक हो गया अपना रबर, क्योंकि रबर स्ट्रेचेबल होता है, मूवमेंट करता है वो, उसकी लेंथ बढ़ सकती है। तो सबसे वीक तो है आपका रबर, ध्यान रख लीजिए, सबसे वीक रबर। रबर से स्ट्रॉन्ग कौन सा हो गया, प्लास्टिक हो गया, है ना। प्लास्टिक को क्या है कि आप ऐसे ए, मतलब कि वो फोल्ड कर सकते हैं उसको अपने, मतलब कि थोड़ा सा टेम्परेचर दोगे तो वो क्या होगा कि पिघल जाता है, इतना सॉफ्ट हो जाता है, है ना। थोड़ा सा अगर टेम्परेचर कम कर दिया तो हार्ड हो जाएगा। तो इस टाइप से उसकी उतनी अच्छी क्वालिटी नहीं होती, इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस नहीं होता। तो सबसे वीक प्लास्टिक, सबसे वीक हो गया रबर, रबर से स्ट्रॉन्ग हो गया प्लास्टिक, उससे स्ट्रॉन्ग हो गया आपका फाइबर, है ना, और सबसे स्ट्रॉन्ग हो गया थर्मोसेटिंग, जैसे ये melamine formaldehyde, urea formaldehyde है या बेकालाइट है, इस टाइप से, ठीक है। तो इसमें अपना कौन सा first third second, first third second, third answer आ गया, फर्स्ट थर्ड सेकंड। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये तो correct match is, correct match is polymer और यूज, है ना। तो बिल्कुल करते हैं इसको पी, है ना। तो पी में क्या आएगा भाई, टेफ्लॉन है, टेफ्लॉन अपने को पता है नॉन स्टिक सरफेस, तो नॉन स्टिक सरफेस इसके अंदर पी, पी के अंदर आपका क्या रहेगा, फोर्थ, पी के अंदर फोर्थ आ गया। क्यू, है ना, नेक्स्ट अपने देखते हैं क्यू, क्यू में क्या, melamine for non breakable crockery, तो इसके अंदर क्या रहेगा, first non breakable. P A N polyacrylonitrile, ये आर्लोन होता है, ये मतलब एक ऊन का प्रतिस्थापी होता है, आर्लोन जो होता है वो ऊन का प्रतिस्थापी होता है। तो आर के अंदर आपका क्या आ गया, आर के अंदर आ गया अपना ये प्लास्टिक सेकंड, है ना। और पॉलीस्टाइरीन ये एक प्लास्टिक होता है, तो एस के अंदर आ गया थर्ड। तो इसके अकॉर्डिंग अपने को आंसर देखना है कौन सा है, फोर्थ फर्स्ट थर्ड, फोर्थ है, उसके बाद में फर्स्ट है, उसके बाद में सेकंड है, उसके बाद में थर्ड है। तो ये अपने लिए थर्ड आंसर हो जाएगा। तो ये, ये सबसे इंपॉर्टेंट यूज है अपने एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग कि टेफ्लॉन है वो नॉन स्टिक सरफेस है, मेलामाइन है, फॉर्मेल्डिहाइड है या यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड है, ये एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग सबसे इंपॉर्टेंट यूज दिए गए हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये which polymer is condensation as well as homopolymer, condensation होना चाहिए। देखो जनरली क्या है कि जितने भी कंडेंसेशन है वो सभी के सभी क्या है, मतलब कोपोलीमर होते हैं, बट एक अपना है नाइलॉन सिक्स, है ना, जो कैप्रोलैक्टम से बनता है, इस टाइप से ऐसे स्ट्रक्चर होती है, है ना। तो इसमें ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये इस टाइप से ऐसे यहाँ नाइट्रोजन आ जाता है, ये यहाँ अपना क्या होगा, नाइट्रोजन आ जाता है इस टाइप से ऐसे, ये सिक्स कार्बन इसमें अपने को पुट करना है, तो यहाँ एन और एच आ जाएगा, तो ऐसे करके इस टाइप से ऐसे ये वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। तो जब आप इसको ब्रेक करोगे ना, ऐसे हाइड्रोलाइसिस करते हैं, हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो क्या होगा कि ये इधर कार्बोक्सिलिक एसिड बना लेगा और कार्बन जो सी एस टू है वो इसके अंदर फाइव है और इधर फिर क्या होंगे, एन एस टू होंगे। तो अब ये यूनिट क्या करती है, बार बार क्या करती है, रिपीटिंग करती है। कार्बोक्सिलिक एसिड से क्या रह जाएगा आपका, सी ओ ग्रुप रह जाएगा ऐसे, और इधर कार्बन जो है वो सी एस टू फाइव है और इधर फिर एन और एच है वो इस टाइप से ऐसे आएगा, तो ये रिपीटिंग यूनिट बनता है। नाइलॉन सिक्स सिक्स में दो यूनिट है, कौन कौन से है, एक एडिपिक एसिड है, एक डाई हेक्सामिथाइलिन डाइअमाइन है, बेकालाइट में है ना, पॉली क्लोरोप्रीन ये तो आएगा ही नहीं, ये एडिशनल है। तो अपना आंसर कौन सा हो जाएगा इसमें, फर्स्ट आंसर हो जाएगा कि ये होमोपॉलीमर है और इसके साथ साथ ये क्या है, एक संघनन है, कंडेंसेशन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जी। Which process is carried out to improve physical properties of natural rubber? तो ये अपने को बिल्कुल क्लियर पता है कि वल्कनाइजेशन ऑफ रबर जो है वो रबर की फिजिकल प्रॉपर्टीज को इम्प्रूव करने के लिए अपने यूज करते हैं। ओके, चल पॉलीमराइजेशन नहीं है, बॉइलिंग एंड पेरोक्साइड ये नहीं है, रिसाइकलिंग नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, है ना, बिल्कुल इजी सा question. No lac is, no lac is ये क्या है, है ना। तो नो लैक एक क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर है, नहीं, है ना। देखो नो लैक का स्ट्रक्चर ये होता है, मैं यहाँ पॉलीमर बना देता हूँ, यहाँ सी एस टू, और यहाँ इस तरीके से बेंजीन, यहाँ OH, फिर वापस सी एच टू, फिर बेंजीन, है ना, इस टाइप से, और यहाँ OH और फिर सी एच टू, इस टाइप से क्या है कि ऐसे स्ट्रक्चर बन जाता है। तो आप देखिए पॉलीमर ऑफ पी हाइड्रोक्सी नहीं, पी नहीं है भाई, देखो ऑर्थो पोजीशन है, यूज्ड इन पेंट, बिल्कुल पेंट में यूज होता है, है ना। एडिशनल और homopolymer, additional of homopolymer, homopolymer नहीं है, ये कंडेंसेशन पॉलीमर होगा, ये आपका फिनोल और फॉर्म एल्डिहाइड से बनता है, वाटर माइनस होता रहता है इसमें, है ना। तो अपना आंसर क्या रहेगा इसमें, अपना आंसर ये रहेगा इसके अंदर। ओके, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा ध्यान देने वाली चीजें हैं और कुछ नहीं है बस। पॉलीमर इज, देखो बिल्कुल सिंपल पॉलीमर, कई बार क्या होता है यहाँ दिक्कत आ जाती है अपने को, तो ये जो फ्री वैलेंसी शो की है ना आपने, है ना, इन दो कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड लगाना है आपको ऐसे, और दोनों इस पर क्या है, इधर सी एच थ्री है और इसके इधर भी सी एच थ्री ऐसे, ये स्ट्रक्चर है। अब मुझे इसका आईयूपीसी नेम लिखना है, तो आईयूपीसी नेम क्या होगा, ये प्रोपीन है, ये वन और ये two, two methyl propene, two methyl propene. तो अपना आंसर क्या रह जाएगा, अपना आंसर सेकंड रह जाएगा इसमें इस तरीके से, है ना। तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन। और ये आइसोब्यूटाइलिन भी नेम हो सकता है इसका भाई, कॉमन नेम आइसोब्यूटाइलिन, ठीक है, आइसोब्यूटाइलिन है ये। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये which halogen atom is present in neoprene, neoprene में आपको बताना है कि कौन सा हैलोजन एटम प्रेजेंट है। फ्लोराइड, कोई फ्लोराइड नहीं, टेफ्लॉन में होता है। क्लोराइड, क्लोराइड ये नियोप्रीन होता है भाई, ये नियोप्रीन होता है। यहाँ सी एच टू, फिर यहाँ आपका आ जाएगा, देखो इसका मोनोमर यूनिट बनाते हैं, इसका मोनोमर यूनिट इस तरीके से ब्यूटा वन थ्री डाई इन, इधर सी एल आ जाएगा, फिर सी एच डबल बॉन्ड और सी एच टू। तो अब ये दोनों कॉन्जुगेशन में है, तो यहाँ से आप सी एच टू, फिर आपका सी, फिर सी एल, फिर डबल बॉन्ड और फिर सी एच और सी एच टू, इस तरीके से ऐसे आएगा, ये मोनोमर यूनिट होगा इसका। तो इसमें क्लोराइड प्रेजेंट रहता है, आयोडाइड का और ब्रोमाइड का तो अपने कोई लिखा ही नहीं था। फ्लोराइड टेफ्लॉन में फ्लोराइड होता है, और क्लोरोप्रीन का जो पॉलीमर होता, होता है पॉलीक्लोरोप्रीन को नियोप्रीन से रिप्रेजेंट करते हैं, तो अपने लिए इसमें सेकंड आंसर आ जाएगा, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Ziegler Natta catalyst in use the formation of, बिल्कुल सिंपल हाई डेंसिटी पॉलीथीन के प्रिपरेशन में अपने यूज करते हैं, है ना। जिगलर नाटा कैटलिस्ट को अपने, अ, हाई डेंसिटी पॉलीथीन, पॉलीथीन का प्रिपरेशन का देखो मैकेनिज्म भी अपने एनसीईआरटी में दे रखा है, और लो डेंसिटी को कैसे अपने बनाते हैं, पेरोक्साइड की प्रेजेंस में वन थाउजेंड, एक हज़ार से दो हज़ार, है ना, one thousand to two thousand उसमें प्रेशर है, एटीएम प्रेशर है, और टेम्परेचर है साढ़े तीन सौ चार सौ के करीब, पर लो डेंसिटी बनता है पॉलीथीन। जो हाई डेंसिटी पॉलीथीन में क्या है, सिक्स से एट एटीएम प्रेशर है, टेम्परेचर लगभग तीन सौ डिग्री सेल्सियस, वो जिगलर नाटा कैटलिस्ट अपने यूज करते हैं, तो हाई डेंसिटी आता है इसमें, है ना।
बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट, व्हाट इज मेडिसिन, है ना, मेडिसिन औषधि, औषधि क्या है? देखो औषधि क्या है, यूज्ड इन डायग्नोसिस। डायग्नोसिस का मतलब है कि जैसे आप कहीं टेस्ट वगैरह करवाते हैं, है ना, यूरिन टेस्ट है, उसमें जो भी केमिकल वगैरह यूज होते हैं ना, वो भी अपना क्या है, मेडिसिन में काउंट होता है। आप देखिए स्टार्टिंग में मेडिसिन की डेफिनेशन क्या है, अपने दिमाग में ये रहता है कि जब अपने बीमार होंगे, use in treatment of disease, है ना, जब अपने बीमार होंगे तब लेंगे, तब वो मेडिसिन आएगी। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। जब आप कोई टेस्ट वगैरह करवाते हैं, डायग्नोसिस में जो यूज होते हैं chemicals, these are known as also medicine and chemicals are use in prevention for disease, है ना। तो इस केस के अंदर भी क्या क्या रहेगा, उस केमिकल्स को भी अपने मेडिसिन से रिप्रेजेंट करते हैं जो अपने को बीमारियों से बचाते हैं, और जो बीमारियों में अपने यूज करते हैं, ट्रीटमेंट होता है, वो भी होते हैं। तो इसके लिए अपना आंसर क्या रहेगा, अपना आंसर रहेगा फोर्थ, ऑल ऑफ these. पर थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है, क्वेश्चन बहुत सिंपल है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जी। Which following division is useful for chemist? देखो ड्रग का क्लासिफिकेशन दे रखा है, based on pharmacological action, based on drug of action, based on chemical structure of drug, based on target of drug, है ना। फार्माकोलॉजिकल के प्रभाव में, औषध के प्रभाव के आधार पर, संरचना के लक्षणों के आधार पर, है ना। तो इसमें क्या है कि जो ये वाला है ना फार्माकोलॉजिकल, ये डॉक्टर के लिए उपयोगी है, केमिस्ट के लिए नहीं, डॉक्टर के लिए उपयोगी है। क्यों है? क्योंकि फार्माकोलॉजिकल एक्शन का मतलब हो गया कि इसको एक मेडिसिन की बहुत लंबी चौड़ी रेंज मिल जाती है, जिससे क्या होता है कि वो आसानी से मतलब कोई भी मेडिसिन है वो यूज कर सकता है। ये डॉक्टर के लिए उपयोगी है। ड्रग ऑफ एक्शन है, स्ट्रक्चर है, based on target of drug, ये केमिस्ट के लिए उपयोगी है। केमिस्ट के लिए क्यों उपयोगी है? क्योंकि उसको मैकेनिज्म सेम मिल जाता है। ड्रग ऑफ एक्शन है ना, अब टारगेट ऑफ ड्रग का मतलब क्या है कि जैसे कोई ड्रग है वो प्रोटीन पर रिएक्शन कर रहा है, फैट पर रिएक्शन कर रहा है, न्यूक्लिक एसिड पर कर रहा है, तो वो सेम मैकेनिज्म उसको प्रोवाइड होता है, इसीलिए ये केमिस्ट के लिए उपयोगी है। तो थोड़ा सा ध्यान देने वाली बातें हैं, बाकी ये चीज़ें बहुत सिंपल क्वेश्चन है, जिसने पढ़ रखा है उसके लिए बिल्कुल सिंपल है ये। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Agonist drug is, agonist drug is, देखिए जब आप रिसेप्टर और ड्रग का इंटरेक्शन पढ़ते हैं तो वहाँ दो चीज, दो कंसेप्ट आते हैं, दो टर्म आती है, एक आता है एगोनिस्ट, एक है एंटागोनिस्ट, है ना। रिसेप्टर पर केमिकल मैसेंजर मैसेज देता है, है ना। इस टाइप से अपने क्या है, रिसेप्टर अपने देखते हैं, रिसेप्टर अपने को दे रखा है, ये सेल वॉल है, है ना। केमिकल मैसेंजर इस टाइप से ऐसे वो यहाँ एक्टिव साइट पे आके चिपक जाता है और अंदर से एक मैसेज रिलीज होता है और प्रोसेस होता है, एक बायोलॉजिकल प्रोसेस अपनी बॉडी का।
अब जो ड्रग इसको मैसेज देने से रोकती है वो तो है एंटागोनिस्ट, जो केमिकल मैसेंजर बन के मैसेज देती है वो है एगोनिस्ट। ये दो टर्म आती हैं। तो अब इसमें देखो कौन सा है, block the site of receptor, ये तो एंटागोनिस्ट है। Block the site of enzyme, ये अलग है, वो एंजाइम इनहिबिटर हो गया, है ना। Act is a chemical messenger, ये ये अपना आंसर है। Act is a chemical messenger, these drugs are also agonist drug, agonist जो केमिकल मैसेंजर की तरह काम करे। एंजाइम इनहिबिटर ड्रग्स ये नहीं होगा, तो इसमें बिल्कुल अपना थर्ड आंसर है, ये रासायनिक संदेश वाहक होते हैं, है ना, थर्ड आंसर होगा। ये एंजाइम को अवरुद्ध नहीं करते, ये ग्राही की सतह को अवरुद्ध करते हैं, ये तो मतलब ऑप्शन के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसमें बिल्कुल सिंपल सा है ये क्वेश्चन, बस ये टर्म जरूर ध्यान रखना, ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है विच फ्लोइंग आर बार्बिटुरेट्स, है ना। बार्बिटुरेट, जब आप ट्रैंक्विलाइजर्स पढ़ते हैं, प्रशांतक पढ़ते हैं, या आप पढ़ते हो न्यूरोलॉजिकल एक्टिव ड्रग, तो न्यूरोलॉजिकल एक्टिव ड्रग्स को टू पार्ट्स में डिवाइड किया, ट्रैंक्विलाइजर्स एंड एनाल्जेसिक। ट्रैंक्विलाइजर्स वो हैं जो मतलब कि मेंटल डिजीज में अपने को मतलब इंप्रूव करते हैं, जो टेंशन है, स्ट्रेस, एंजाइटी को इंप्रूव करते हैं, वो क्या होते हैं, अपने ट्रैंक्विलाइजर्स होते हैं। जब आप ट्रैंक्विलाइजर्स पढ़ते हो तो एग्जाम्पल क्या आते हैं, आइप्रोनाइजिड, फेनलजीन, ये ट्रैंक्विलाइजर्स हैं, ठीक है। क्लोरडाइजेप्रोक्साइड में ये माइल्ड ट्रैंक्विलाइजर्स हैं, माइल्ड ट्रैंक्विलाइजर्स हैं ये दोनों के दोनों, ये थोड़ा ध्यान रखना, क्लोरडाइजेप्रोक्साइड, मेप्रोमेट। लुमिनर अमाइटल क्या होते हैं, ये ट्रैंक्विलाइजर्स हैं बट ये बार्बिटुरेट्स हैं। लुमिनल, अमाइटल, है ना, ये ये दोनों क्या है, लुमिनल अमाइटल क्या है, ये बार्बिटुरेट्स हैं, मतलब बार्बिटूरिक एसिड के थ्रू इनका प्रिपरेशन होता है, ठीक है। और फिनेरामीन ये तो एंटी एलर्जिक ड्रग होगी, तो ये ऑप्शन तो कट ही कर लो। ये सारे के सारे जो ऊपर दिए हैं ना मैंने, ये सारे के सारे ट्रैंक्विलाइजर्स हैं। और ट्रैंक्विलाइजर्स में एक बार्बिट्रेट्स आते हैं। बार्बिट्रेट्स क्या होते हैं, हिप्नोटिक्स टाइप्स के होते हैं जिनसे नींद आती है, है ना। तो ये वो है बार्बिट्रेट्स, तो उनके एग्जाम्पल दे रखे हैं अपने एनसीईआरटी में काफी सारे, तो उसमें लुमिनर अमाइटल आ गया इस टाइप से, है ना, ये तो ये अपना आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये which following is not correct, not correct बताएं। ट्रैंक्विलाइजर्स, बिल्कुल ट्रैंक्विलाइजर्स, एक्वानिल होता है, हीरोइन ये नहीं होता भाई, हीरोइन, हीरोइन क्या होता है, एनाल्जेसिक होता है। एनाल्जेसिक को टू पार्ट्स होते हैं, नारकोटिक, नॉन नारकोटिक, ये नॉन नारकोटिक का पार्ट है। एंटीसेप्टिक पुतिरोधी, बाइथायोनल होते हैं, डिटोल होता है, बोरिक एसिड, ये करेक्ट है। एनाल्जेसिक, हीरोइन, मॉर्फिन, एस्प्रिन, ये करेक्ट है। एंटीबायोटिक, पेनिसिलिन, अमीनोग्लाइकोसाइड, ऑफ्लॉक्सासिन, ये करेक्ट है। यही अपना इनकरेक्ट है, यही अपना आंसर है। अपने से इनकरेक्ट पूछा है, प्रशांतक, है ना, ये अपने से इनकरेक्ट, बस ये हीरोइन का पता ही रहता है अपने को, है ना, इससे अपने इसको पहचान लेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी, Artificial sweetener with stable on cooking temperature, तो इसमें देखो सैकरीन है, एलिटेम, सुक्रालोज, अमाइटल, ये, ये सॉफ्ट ड्रिंक वगैरह में यूज होते हैं, मतलब ये लो टेम्परेचर पर स्टेबल है ये वाला, ये हाई टेम्परेचर पर स्टेबल है। एनसीईआरटी में बिल्कुल क्लियर लिखा है trichloro derivative of sucrose, sucralose, है ना, तो फोर्थ इसमें अपना आंसर हो जाएगा। तो बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एंटी फर्टिलिटी ड्रग इज प्रतिजनन औषध है, तो इसमें नॉरएथिंड्रोन एंड एथ्राड्राई, ये एथाइनाइल एस्ट्राडाइओल, मतलब अपना आंसर क्या रहेगा, अपना आंसर रहेगा इसमें थर्ड। ये दोनों के दोनों एग्जाम्पल दे रखे हैं। ये सिंथेटिक प्रोजेस्ट्रॉन है, ये सिंथेटिक एजोस्ट्रॉन और प्रोजेस्ट्रॉन दोनों का कॉम्बिनेशन है, तो ये चीज भी साथ में आपको ध्यान रखनी है। तो इसमें अपना आंसर हो जाएगा थर्ड। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मैच द कॉलम, मैच करना अपने को, है ना, ये क्लीनिंग एजेंट से रिलेटिव है। तो स्टेरिक एसिड एंड पॉलीथाइलिन ग्लाइकोल का जो स्टेरिक एसिड है ये कौन सा होता है, नॉन आयोनिक होता है, एन आयोनिक, इस पर कोई चार्ज नहीं होता, ना पॉजिटिव होता ना नेगेटिव होता, है ना। सिटाइल ट्राईमेथाइल अमोनियम क्या होते हैं, ये केटाइन होते हैं। तो इसमें देखो फर्स्ट है, फर्स्ट के अंदर क्या कौन सा था, आर, फर्स्ट में आर आ गया, ठीक है। और जो सेकंड है, सेकंड में क्या रहेगा, ये कैटाइन, सेम वही एग्जांपल दिए हैं, इसमें कुछ नहीं है। थर्ड, थर्ड में सोडियम लोराइल हाइड्रोजन, ये एनाइन होते हैं नेगेटिव, तो ये क्यू हो गया। और पीएच भी, भी आपको बायोडिग्रेडेबल है, है ना। तो फोर्थ में एस, फोर्थ में एस कहाँ है, इन दो में ही है, इन दो में ही है, तो इन दोनों में देखना है। थर्ड में क्यू कहाँ है, थर्ड में क्यू, ये रहा अपना सेकंड आंसर आ गया। तो फर्स्ट में आर आ रहा है, सेकंड में पी आ रहा है, थर्ड में क्यू आ रहा है, तो सेकंड आंसर हो गया अपना बिल्कुल, है ना। तो थोड़े से एग्जाम्पल आपको याद है कि नहीं, है ना, ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। Chemicals are used in food preservative, है ना, तो फूड भोजन संरक्षण में कौन से रसायन उपयोग होते हैं, तो वेजिटेबल ऑयल्स भी होता है, टेबल सॉल्ट भी होता है, सोडियम बेंजोइट भी होता है, और सॉर्बिक एसिड भी यूज होता है, वो भी अपने एनसीईआरटी में दिया है। तो आंसर अपना रहेगा ऑल ऑफ दिस। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15। ओके, तो 15 में देखो anti allergy drugs are, anti allergic drugs are, ये कौन सी होती हैं, एंटी हिस्टामिन ड्रग्स होती हैं। Anti allergy drugs are anti histamine drug. तो सिट्रीजिन, लिवोसिट्रीजिन, ब्रोमफिनेरामीन, ये एविल जैसा सॉल्ट है ब्रोमफिनेरामीन, तो इसमें क्या रहेगा, ऑल ऑफ दिस। अब सिट्रीजिन दे रखा है बट लिवोसिट्रीजिन आपके एनसीईआरटी में नहीं है, तो स्टूडेंट्स प्लीज ध्यान दीजिए कि कुछ ऐसे सॉल्ट हैं जो मार्केट में बहुत ज्यादा प्रचलित हैं, जिनका बहुत ज्यादा यूज हो रहा है, जनरली है कि सिट्रीजिन, लिवोसिट्रीजिन उसका मॉडिफाइड है, है ना। एक इसमें आपने देखा होगा सिट्रीजिन आ गया, लिवोसिट्रीजिन है, ये ब्रोमफिनेरामीन है, एक आपका फिनाइल फेनेरामीन है, क्लोरफिनेरामीन है, या फिनेरामीन मिलेट है, फिनेरामीन मिलेट आपका एविल में होता है। तो ये ड्रग्स क्या होती है, एंटी एलर्जी मतलब एंटी हिस्टामिन, तो इसमें अपना फोर्थ आंसर रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जी।
Excess nitrate is drinking water can cause disease of, तो ये बिल्कुल ये डिमेज किडनी, ये लेड से रिलेटिव है, जेरोप्थेल्मिया विटामिन ए से रिलेटिव है, तो बेबी, ब्लू बेबी सिंड्रोम इसमें अपना आंसर रहेगा, है ना। ये नाइट्रेट की एक्सेस क्वांटिटी की वजह से ऐसा ये डिजीज होता है, तो ये have to learn, learn this point, तो याद करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो next, incorrect the international standard for drinking water. ये देखो ये इन्वायरमेंटल में से है, तो बेटा जी ये चीजें आपको थोड़ा सा लर्न करना पड़ेगा, है ना। फ्लोराइड का कितना होता है, वन पीपीएम होता है, फ्लोराइड का वन पीपीएम, ये बिल्कुल करेक्ट है। लेड 50 पीपीएम, पार्ट्स पर मिलियन नहीं होता, पार्ट्स पर बिलियन होता है, पार्ट्स पर बिलियन ये होता है, ये इनकरेक्ट है आपका। सल्फेट बिल्कुल, इसका 400 से 500 के बीच में भी लिख सकता है, साढ़े पाँच सौ लिख दे, छह सौ लिख दे। अपनी एनसीईआरटी में इसकी देखो मैं क्लियर बता रहा हूँ, इसकी वैल्यू नहीं दे रखी सल्फेट की, बट इसने बताया है कि पचहत्तर सौ पीपीएम है ना वो एक्सेस में है, पचहत्तर सौ पीपीएम है ना वो डिजीज का रीजन बन जाता है। सल्फेट अगर है पचहत्तर सौ पीपीएम आ गया तो वो डिजीज का रीजन बन सकता है, तो वो तो एक्सेस क्वांटिटी में दिया है आपको। तो आपको ये देखना चाहिए कि इसका मतलब कि स्टैंडर्ड वैल्यू क्या है जो ड्रिंकिंग वाटर के लिए है, तो वो 400 से 500 के करीब रहता है, है ना। नाइट्रेट का गिवन है तो अपने लिए इसमें आंसर कौन सा हो जाएगा, अपने लिए आंसर इसमें ये, ये आ जाएगा अपना लेड। लेड जो है वो पार्ट्स पर बिलियन होना चाहिए, है ना, मिलियन नहीं, पार्ट्स पर बिलियन होना चाहिए। तो थोड़ा सा बस, इसमें चेंज किया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये biochemical oxygen demand for clean water, तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन बीओडी के बारे में आपको पता होगा कि जब ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का बैक्टीरिया डिकम्पोज करता है तो वो वाटर ऑक्सीजन को यूज करता है, तो वाटर ऑक्सीजन को यूज करेगा उसी का जो है अपने देखते हैं एक सर्टेन वॉल्यूम में कि वो कितना यूज कर रहा है, तो वो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड आ जाएगा, है ना। तो आपको पता है कि 17 इतना अगर ऑक्सीजन की डिमांड होगी, इसका मतलब उतना ही ज़्यादा उसमें बैक्टीरिया होगा, जितना ज़्यादा बैक्टीरिया होगा उतना ही ज़्यादा उसमें वेस्टेज होगा, मतलब ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होगा। तो कम से कम देखिए, है ना, कम से कम ये, ये वाला देखना आपको, ठीक है। क्लीन वाटर के लिए, क्लीन वाटर के लिए 5 ppm होना चाहिए, बीओडी की वैल्यू कम से कम अपने को शो करनी है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा नहीं, कम से कम ऑक्सीजन शो करनी है, ठीक है। ओके, तो अपने चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये तो आपको लर्न करना पड़ेगा जी। नेक्स्ट है which reaction is involve in ozone depletion. Ozone के क्षय में कौन सी अभिक्रिया है, अभिक्रिया है। देखो ये अभिक्रिया तो नहीं है भाई, ये वाला, ये तो अपने एल्कीन में पढ़ते हैं, उस, उसमें एल्कीन में या एल्केन में आता है ये, या तो ये फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूट रिएक्शन में है, ये नहीं है। ये रिएक्शन जरूर आता है कि जब आपका जो सी, सी एल टू और जो एफ टू है उसमें जब होमोलाइटिक क्लीवेज होगा तो सी फ्री रेडिकल और इधर सी एल और इधर एफ टू और प्लस में क्या आता है सी एल फ्री रेडिकल बनता है ऐसे, है ना। ये फिर ओजोन से रिएक्शन करके इस टाइप के कंपाउंड को बनाता है, तो ये रिएक्शन इन्वॉल्व है। ये रिएक्शन नहीं है, ये रिएक्शन तो वापस ओजोन बना रहा है, है ना। ये रिएक्शन वापस ओजोन बना रहा है, तो ये रिएक्शन इसमें नहीं होगा, ठीक है। तो अपना आंसर क्या रहेगा इसमें, सेकंड रहेगा। तो बिल्कुल ये रिएक्शन थोड़ा सा अपने को ध्यान रखना और कुछ नहीं है इस रिएक्शन में। In winter season which reaction is hold in ozone hole, सर्द मौसम में ओजोन होल में कौन सी अभिक्रियाएं होती हैं। देखो एक ओजोन होल अपने एनसीईआरटी में दे रखा है और उसमें कुछ रिएक्शंस एक्सप्लेन कर रखी हैं, तो आपको ये इस पॉइंट को जरूर पढ़ना चाहिए, है ना। तो देखिए कि इसमें एनसीईआरटी में कैसे दिया है। देखो पहले तो वो समर की बात कर रहा है, गर्म की बात कर रहा है, गर्म सीजन की बात कर रहा है, फिर वो विंटर की बात कर रहा है, है ना, फिर वो विंटर की बात कर रहा है, फिर वो वापस समर की बात कर रहा है, गर्म मौसम की बात कर रहा है। तो जो ये जो गर्म मौसम होता है स्टार्टिंग में, तो ये रिएक्शंस होती हैं ऊपर वाली दोनों। अब देखना एनसीईआरटी में बता रखा बढ़िया तरीके से, ये दोनों रिएक्शनें होती हैं, ये बन जाता है, फिर ये बन जाता है, फिर आता है विंटर। विंटर आएगा तो एक तो ये रिएक्शन दे रखी है जिसमें ये बनता है, और एक रिएक्शन में क्या है कि ये वापस इससे रिएक्शन करता है। ये मैं रिएक्शन यहाँ शो कर रहा हूँ, ये, ये जो HCl बन, बनता है ना, ये रिएक्शन करता है यहाँ HCl, और यहाँ क्या बना देगा, यहाँ Cl2 और प्लस H N O two, H N O three बना देगा ऐसे इस टाइप से। ये, ये, ये थ्री आ जाएगा यहाँ, मतलब यहाँ थ्री एच एन ओ थ्री बन जाएगा यहाँ इस तरीके से। तो ये रिएक्शन भी एक इसके अंदर दे रखा है, बस इसमें नहीं आपने तो बताना है कि विंटर में कौन सा होगा, तो विंटर में ये रिएक्शन है। अब ये रिएक्शन कब होगा, जब विंटर से वापस समर आएगा तब रिएक्शन होगा। ये देखो स्ट्रेटोस्फीयर क्लाउड जो बनते हैं ना, वो इस सीजन में बनते हैं, विंटर सीजन में बनते हैं। ये भी देखो कितना अच्छा क्वेश्चन बन जाता है कि जो स्ट्रेटोस्फियरिक क्लाउड बनता है वो कौन से सीजन में बनते हैं, वो विंटर सीजन में बनते हैं, है ना। इन रिएक्शंस की वजह से बनते हैं, इन रिएक्शंस की वजह से। एक ये रिएक्शन होता है, इस रिएक्शन की वजह से बनते हैं ये क्लाउड, है ना, ये है। और ये जब वापस आएगा ना तो देखो HOCl है, ये ब्रेक होता है, ये जहाँ HOCl है ये ब्रेक होगा तो Cl बनेगा। इधर देखो ये Cl2 है, ये विंटर में वापस Cl2 break होगा, है ना, तो वापस क्या बनाएगा, दो Cl फ्री रेडिकल बना देगा ऐसे। ये ओजोन होल में होने वाली रिएक्शंस होती हैं, ठीक है। तो इसमें अपना थर्ड आंसर रहेगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये which air pollutants are responsible for acidic rain, तो ये दोनों के दोनों है, है ना, इसमें अपने को बताने की जरूरत नहीं है कौन कौन सा है, तो दोनों के दोनों हैं ये, क्योंकि जब, अ, NO2 है, अ, जब ये क्लाउड में जाएगा, क्लाउड मतलब वाटर में टच में आएगा, तो ये HNO3 का प्रिपरेशन करता है यहाँ, ठीक है। और जैसे ही आप SO2 और प्लस में H2O, है ना, इन दोनों को, अ, अ, कॉम्बिनेशन में आएगा तो ये H2SO4 का प्रिपरेशन करता है। दोनों के दोनों एसिड है, एसिड है तो ये भी क्या करेगा, H पॉजिटिव रिलीज करेगा क्लाउड में, और ये भी H पॉजिटिव रिलीज करेगा, तो एसिडिक रेंज जो है वो बन जाएगी, है ना, तो इसका पीएच है वो लो हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो इसमें अपना आंसर कौन सा रहेगा, फोर्थ आंसर रहेगा, फर्स्ट एंड सेकंड NO2 SO2, ये दोनों के दोनों रेस्पॉन्सिबल होते हैं जी।
है ना। तो which properties of classical smog, मैंने बोला था कि एनवायरमेंटल में से टेन क्वेश्चन मिलेंगे आपको, है ना। ये तो which properties of classical smog, सामान्य धूम कोहरे के जो गुण होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। देखो इसने पहले अकर इन वार्म वाटर नहीं, ये कूल में होता है, कूल क्लाइमेट में होता है क्लासिकल स्मॉग, है ना। वार्म में तो कौन सा होगा, फोटोकेमिकल स्मॉग होगा ना, तो ये नहीं। स्मोक, फॉग और NO2 ये नहीं, इसमें SO2 होता है, SO2 होता है इसके अंदर, तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। रिड्यूसिंग नेचर जरूर होता है, ये रिड्यूसिंग होता है बिल्कुल। फॉर्म ब्राउन हैज, ये ब्राउन हैज नहीं, भूरे रंग के धुंध कौन बनाता है, फोटोकेमिकल बनाते हैं, भूरे रंग के जो होते हैं फोटोकेमिकल स्मोक में बनते हैं। तो इसमें कौन सा आंसर अपना आ जाएगा, थर्ड आंसर अपना आ जाएगा इसमें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Green house gases are not, ethane नहीं होता, मीथेन होता है ग्रीन हाउसेस, है ना। सिक्स ग्रीन हाउसेस का नेम जो है अपनी एनसीईआरटी में दिया है, CO2 है, N2 है, O3 है, मीथेन है, CFC है और ये ओजोन है, ये सब नेम दे रखे हैं। मतलब ये भी टोटल क्या है, ग्रीन हाउसेस गैसेस हैं। तो इसमें अपना कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। तो ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं, इंपॉर्टेंट है अपने लिए भाई, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये the irritant red haze in the traffic and congested place is due to, अधिक यातायात और संकरे स्थान पर तीक्ष्ण लाल धूम्र का कारण क्या होता है। जैसे ही आप एनसीईआरटी का सेकंड पेज है जो एनवायरमेंटल का, उसमें आपको मिल जाएगा। तो ये ऑक्साइड के नाइट्रोजन की वजह से ऐसा होता है, सल्फर की वजह से नहीं होता, नाइट्रोजन की वजह से ऐसा होता है। तो इसमें अपना कौन सा आंसर होगा, फर्स्ट आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, फोटोकेमिकल स्मॉग आ गया जो मैंने अभी आपको बताया। Smog can be controlled by, देखो फोटोकेमिकल स्मॉग में क्या होता है, फोटोकेमिकल में by the stop production of NO2 and hydrocarbon, ये ये देखो स्टार्टिंग होता है, स्मॉग होगा, है ना, ये, और इसमें फोग होगा और प्लस में NO2 hydrocarbon होंगे, तो यहाँ से इसकी स्टार्टिंग होती है NO2 hydrocarbon. अब NO2 क्या करता है, रिएक्शन ऑक्सीजन से करके किसमें चेंज, ओजोन को मतलब कि बनाता है, है ना। ये ऑक्सीजन से रिएक्शन करके ओजोन को बना देगा ऐसे, NO2 है वो O2 से रिएक्शन करके यहाँ NO और प्लस में ओजोन बनाता है ऐसे, इस टाइप से। तो ओजोन बनाएगा, ओजोन फिर क्या करता है, हाइड्रोकार्बन को ऑक्सीडाइज करता है, जिससे क्या बनते हैं, ये ये चीजें बनती हैं, आप देखना पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल है और ये इस तरीके से, सॉरी पॉली एसेटाइल नाइट्रेट और इधर फॉर्मेल्डिहाइड, एक्रोलिन, ये सब बनते हैं। तो इसको कंट्रोल करना बताया गया अपने एनसीईआरटी में, how to stop this photochemical. तो आप इनको अगर कंट्रोल कर लोगे तो आगे रुक जाएगी रिएक्शन, ये नहीं बनेंगे ओजोन वगैरह, है ना, ओजोन वगैरह नहीं बनेगा, आगे NO2 नहीं बनेगा, तो ये सब चीजें रुक जाएंगी। Control the harmful effect of, ये तो बाद की बात हो गई कि अब बन गए हैं तो फोटोकेमिकल स्मोक जो है बन गया है, पॉल्यूशन हो गया है, तो ये तो बाद की बात है। Stop the formation of O3, तो इसके लिए आपको NO2 को स्टॉप करना पड़ेगा।
Increase the temperature, temperature high temperature पर ही तो होता है ये फोटोकेमिकल स्मोक, तो टेम्परेचर को इंक्रीज करके अब कैसे कंट्रोल करेंगे, लो करके कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये अपना इसमें आंसर आ जाएगा। तो अपने कैसे कंट्रोल करेंगे, तो stop the production of NO2 and hydrocarbon, इसके निर्माण को रोक कर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जी। हाँ जी, नेक्स्ट चलते हैं 15 क्वेश्चन एटॉमिक स्ट्रक्चर के। तो फर्स्ट क्वेश्चन है 100 gram mass of cricket ball is moving by 6.6 metre per second velocity, then wavelength calculate. तो देखो अपने इसको बिल्कुल इजी कर सकते हैं, अपने को वेवलेंथ कैलकुलेट करना है तो डी ब्रोगली इक्वेशन को यूज कीजिए, है ना। तो डी ब्रोगली इक्वेशन में क्या रहेगा, एच अपॉन एम वी, ठीक है। तो इसमें कितना 6.6 ten S two minus thirty four, और यहाँ क्या रह जाएगा, इसका 100 ग्राम है तो केजी, इसको केजी में चेंज करोगे तो माइनस थ्री इंटू, और इसका जो है वेलोसिटी 6.6 मीटर पर सेकेंड, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, है ना। तो कितना रह गया, ये कैंसिल होगा माइनस वन, माइनस वन ऊपर जाएगा तो प्लस में चेंज होगा, प्लस में चेंज, चेंज होगा तो कितना आ जाएगा ten S two minus thirty three, minus thirty three, मतलब अपना आंसर क्या रहेगा, फोर्थ, फोर्थ आंसर रहेगा अपना, है ना, फोर्थ आंसर रहेगा अपना इसके अंदर। तो बिल्कुल सिंपल सा कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन में मैंने टफ नहीं दिया, बस आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, ये पता होना चाहिए मुझे कैसे करना है, है ना। तो इसमें फोर्थ आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जी। ये when electromagnetic radiation of wavelength 300 nanometer falls on the surface of sodium metal, electron are emitted with a kinetic energy and what is the minimum energy needed to remove one mole। देखो काइनेटिक एनर्जी भी दिया है ना, वो भी आपको किसमें दिया है, वन मोल में दिया है काइनेटिक एनर्जी। तो what is the minimum energy needed to remove one mole electron of sodium. देखो minimum energy needed to remove, आपको सोडियम में से एक मोल इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए, मतलब वर्क फंक्शन की बात कर रहा है ये, डब्ल्यू नॉट की बात कर रहा है, एच एच न्यू नॉट होता है ना जो, उसकी बात कर रहा है ये, है ना। जनरली अपने देखते हैं ना एच न्यू नॉट, इसकी बात कर रहा है ये, है ना। एक इक्वेशन अपने देखते हैं कि इतना एनर्जी मेटल पे पड़ेगा तो ये जो वर्क फंक्शन है, जो वर्क फंक्शन है ये वो एनर्जी है जो इलेक्ट्रॉन्स को आउट करने में अपनी हेल्प करेगी, और जो एक्स्ट्रा एनर्जी है वो काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो जाती है, हाफ एम वी स्क्वायर में चेंज हो जाता है, है ना। ये अपने पास इक्वेशन है तो इसके अकॉर्डिंग अपने कैलकुलेट कर सकते हैं। तो मैं ई को कैलकुलेट करता हूँ, मुझे काइनेटिक एनर्जी दी है, पर मोल दी है, इसको भी पर मोल कैलकुलेट करूंगा तो एच न्यू होगा, तो एच न्यू कितना हो गया 6.6 और ten S two minus thirty four और इंटू कितना है इसने अपने को वेवलेंथ दिया है तो three into C upon lambda हो जाएगा, तो ये वेलोसिटी और लेमडा इसमें कितना है three hundred ten S to minus nine. Okay, मैं इसको कैंसिल आउट करूँ थ्री टू थ्री, तो ये कितना आ जाएगा आपका, ये आपका बन जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स और टेन एस टू ये सेवन, सेवन से ऊपर गया फिफ्टीन, पंद्रह, पंद्रह इधर माइनस उन्नीस, ये माइनस उन्नीस आ गया इतना। ये कितना आया है, ये ई इक्वल एच म्यू है, वन इलेक्ट्रॉन का है, है ना, मुझे वन मोल चाहिए, तो मैं इसको किससे कैलकुलेट कर लूंगा, इसको किससे कैलकुलेट करूंगा मैं, six point point zero two three ten S to twenty three power आ जाएगा। तो इसको मैं ऐसे एक रफली इजी कैलकुलेशन में पुट कर देता हूँ, तो ये कितना बन जाएगा अपना ये टोटल, तो ये आ जाएगा आपका लगभग आप मान के चलो ये फोर है ना, ये आ जाएगा आपका four into ten S to five आ जाएगा approximate, ten S to five आ जाएगा टोटल, ये फोर इंटू। अब ये इतना एनर्जी आ गया, ये ये एनर्जी इतना आ गया फोर इंटू टेन टेन की पावर फाइव। अब क्या करना है, मुझे ये कैलकुलेट करना है वन मोल इलेक्ट्रॉन के लिए ये वर्क फंक्शन है, ये भी मोल में, ये भी मोल में, अब ये भी मोल में कैलकुलेट करना है। तो इसमें से मैं इसको माइनस कर दूंगा, तो फोर में से अगर मैं ये माइनस करूंगा 1.68, तो इसका अप्रोक्सीमेट आंसर कितना आ जाएगा, 2.31 ten S to five joule per mole आ जाएगा। इतना एनर्जी चाहिए। तो बिल्कुल सिंपल सा कैलकुलेशन करना है आपको, ये इक्वेशन आपको पता होना चाहिए कि जब कोई लाइट है या जो फोटोन है, जब वो किसी हिट करेगा, मेटल को हिट करेगा, तो वो क्या है, कुछ ना कुछ एनर्जी क्या होगी, वो कंज्यूम होगी, जो उस इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए चाहिए, जिसको अपने वर्क फंक्शन से रिप्रेजेंट करते हैं या उसको अपने एच न्यू नोट से रिप्रेजेंट करते हैं। और जो एक्स्ट्रा एनर्जी है वो इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो जाती है। तो वैसे इसका थोड़ा सा जूल पर मोल के अकॉर्डिंग ध्यान रखना है, बाकी बिल्कुल सब सिंपल है, सीधा बस वैल्यू पुट करना है और कुछ नहीं करना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी देखिए, required quantum number for show the energy of one electron, है ना, एक इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा को दर्शाने के लिए जो क्वांटम संख्याएं हैं वो कौन कौन सी चाहिए अपने को। देखो बिल्कुल सिंपल है, अपने को एक तो एन चाहिए और एक एल चाहिए, है ना। एन और एल यही होते हैं। एन जैसे जो आपका सेल नंबर है वन टू थ्री फोर, वो एनर्जी को शो करता है, और जो एल है वो सब सेल को शो करेगा। एस के लिए जीरो हो गया, पी के लिए वन हो गया, है ना, और डी के लिए टू हो गया। तो ये एस पी डी तो इनकी एनर्जी वैल्यू को शो करेगा। और ये जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है, है ना, ये तो उसके कॉन्फ़िगरेशन को शो करता है। तो अपना आंसर कौन सा हो जाएगा इसमें, एन और एल आंसर हो जाएगा सेकंड। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था ये। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The value of quantum number for pair electrons of last shell of chlorine can be. Cl के अंतिम कोष की युग्मित इलेक्ट्रॉनों के लिए क्वांटम संख्याओं का मान बताना है। अब Cl का जो है Cl 17 है, उसका जो अगर मैं लास्ट सेल का इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन पुट करता हूं तो क्या बनता है कि three S two और थ्री पी फाइव बनता है, है ना। तो थ्री एस में क्या रहेगा, थ्री एस में आपका ये आ गया, और थ्री पी में क्या रहेगा, थ्री पी में ये आ गया इस टाइप से, है ना, ये। और मुझे क्वांटम संख्या किन की बतानी है, मुझे इनकी बतानी है, इन पेयर जो है ना, इन पेयर्स की बतानी है, इन पेयर्स की बतानी है, ये लास्ट सेल। तो इसके लिए देखो एन की वैल्यू सबके लिए थ्री रहेगी, है ना, इसके लिए भी थ्री है, इसके लिए भी थ्री है, क्योंकि ये भी three, three S, three P है, तो एन की वैल्यू सब में थ्री आ रही है। इसके लिए देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट एल की वैल्यू इसके लिए जीरो है, है ना, इसके लिए जीरो है, इसके लिए कितना है, वन है। तो देखो जीरो है, वन है, वन है, है ना। अगर मैं इसका कंसिडर करूंगा तो जीरो आ रहा है, अगर मैं इस युग्मित को देखूंगा तो वन आ रहा है, है ना, तो ये वन भी आ सकता है इसमें, इसके लिए वन है, इसके लिए भी वन है, तो ये मतलब यहां तक अपना ये भी सही आ रहा है, ये भी सही आ रहा है, यहां तक सही आ रहा है। अब देखिए, अब इसके एम की वैल्यू इसके लिए मैग्नेटिक क्वांटम नंबर इसके लिए जीरो, और इसके लिए कितना होगा माइनस वन, फिर जीरो, है ना, फिर कितना हो जाएगा इसका प्लस वन। तो आप देखो कैसे आएगा इसके अंदर, है ना, चाहे आप उसको उस टाइप से वैसे शो कर सकते हो। तो इसमें क्या बन जाएगा अपने लिए, यहाँ इसके लिए जीरो हो गया, है ना, और इधर माइनस वन हो गया, ठीक है, और इसके लिए जीरो हो गया। अगर मैं वन देखूंगा तो इसके लिए जीरो हो जाएगा, यहाँ इसके लिए जीरो, है ना, और इसके लिए ये माइनस वन, इसके लिए ये फिर जीरो। तो ये क्वांटम नंबर क्या आ गया इसमें, टोटल ऑल ऑफ these बन जाएगा। अपने युग्मित के लिए पूछा, लास्ट इलेक्ट्रॉन के लिए नहीं पूछा, लास्ट के लिए पूछेगा तो ये आएगा आपका लास्ट इलेक्ट्रॉन इसमें आएगा। क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन में पूछा कि लास्ट युग्मित इलेक्ट्रॉन्स के लिए बताना है आपको, लास्ट युग्मित इलेक्ट्रॉन्स के लिए ये रहेगा ना, ये भी आएगा, ये भी आएगा, ये भी आएगा, तो सबके लिए बताना है, तो ऑल ऑफ these इसमें अपना आंसर हो जाएगा ये। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट था ये भी। हाँ जी, ये देखो, ये इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन से रिलेटिव क्वेश्चन है। After four D one next electron goes to four D two, है ना, four D two sub cell, similarly है ना, what sub shell will be the next electron enter after five D one. जैसे आप इलेक्ट्रॉन पुट करते हो, जैसे थ्री डी वन के बाद में थ्री डी टू में चला जाता है, है ना, फोर डी वन के बाद में फोर डी टू में चला जाता है, तो फाइव डी वन के बाद में कहाँ जाएगा, तो देखो फाइव डी वन के बाद में आपका जो लेंथेनॉइड सीरीज है वो स्टार्ट हो जाता है, और लेंथेनॉइड सीरीज स्टार्ट होगा तो नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन आपका किस में जाएगा, फोर एफ में जाएगा, है ना, फोर एफ में जाएगा, फाइव डी वन में नहीं जाएगा भाई, ठीक है, एफ वाले स्टार्ट हो गए, ठीक है, तो इस केस में अपना क्या आंसर रहेगा, फोर्थ आंसर रहेगा। तो बिल्कुल सिंपल सा था भाई, ये कुछ नहीं है इसमें। What relation between magnetic quantum number and the azimuthal quantum number, चुंबकीय क्वांटम संख्या दिव्यसी क्वांटम संख्या में क्या रिलेशन है, तो two L plus one relation है, ये अपने को लर्न करना पड़ेगा, तो इसमें आंसर फर्स्ट हो गया। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये ये देखिए न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, the metal has threshold frequency as nu naught seven into ten to fourteen second inverse. When a photon hit on the metal surface, electrons emitted which have 1.8 10 to minus 20 joule kinetic energy, then energy of photon will be, है ना। तो आपको क्या बताना है, energy of photon will be, energy देखिए ये एनर्जी है जो मेटल से हिट करते हैं, और ये जो एनर्जी इसने न्यू नोट दिया है तो मैं इसको एच और न्यू नोट से रिप्रेजेंट, न्यू नोट से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, प्लस में काइनेटिक एनर्जी इसने कितना दिया है, when a photon kinetic energy इसने दे रखा है 1.8 and ten S to minus twenty joule. Okay, ये सब दे रखा है। तो अपने को क्या करना है ये बताना है, तो बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। तो आप इसका वैल्यू पुट करें, सॉल्व करते हैं इसको, six point six ten S to minus thirty four, और ये वैल्यू न्यू नोट की value seven into ten S to fourteen. Okay, इसको कैलकुलेट कीजिए तो ये कितना आ जाएगा, ये टोटल आपका बन गया टेन माइनस ट्वेंटी, है ना, माइनस ट्वेंटी माइनस करोगे तो इसको मल्टीप्लाई करोगे तो टू हो गया पॉइंट, है ना, तो ये कितना हो गया फोर्टी सिक्स। ये तो ये भी देखो कि आपकी वैल्यू जो दी है वो किसमें दिया है, माइनस ट्वेंटी, आगे भी माइनस ट्वेंटी आ गया, है ना। तो इनको आपको प्लस करना है, प्लस करोगे तो ये एट से जीरो हो गया, फोर्टी सिक्स फोर्टी सेवन, तो forty eight point ten S to minus twenty joule आ जाएगा। तो बिल्कुल सिंपल सा कैलकुलेशन है, देखो कुछ नहीं करना आपको, बस ये ई है ना, ये work function and kinetic energy वाला फॉर्मूला अपने को अप्लाई करना है और अपना सॉल्व हो जाएगा क्वेश्चन। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन ऑफ पीटी, ठीक है। तो देखो इसमें आपको पता है डी के अंदर एक्सेप्शन आता है, तो देखो मैं इसको वैसे तो ये लर्न करना पड़ेगा आपको, तो इसमें आंसर आपका क्या रहेगा, थ्री डी नाइन और सिक्स एस वन इसमें रहेगा, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं इसमें बता देता हूँ कि आपको थ्री डी जो आ, मतलब थ्री डी सीरीज है उसके अंदर आपको पता है क्रोमियम और कॉपर, कॉपर का जो एक्सेप्शन रहता है। और फोर डी में क्या रहेगा, फोर डी में आपका एक तो थ्री नहीं आएगा, सिक्स नहीं आएगा, और एक मतलब कि इसमें ये नाइन, ये नाइन नहीं आता, इस टाइप से ऐसा है, ठीक है। तो इसमें देखो अपना क्या रहेगा कि इसके अंदर इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन है ना, तो ये पीडी, ये पीटी का है, तो फाइव डी, फाइव डी के अंदर क्या होता है कि एट वाला नहीं आता, ये आते नहीं है, ये ये नहीं आएगा और इसमें ये नहीं आएगा, एट नहीं होगा यहाँ, ये ध्यान रखो, एट नहीं होगा, थ्री डी एट नहीं है, है ना। जो आपकी जो है ना ये पीटी जो एक्सी वाला, ये जो है ना फाइव डी सीरीज, इसमें क्या है थ्री डी एट नहीं आएगा, बाकी सब है, तो थ्री डी एट नहीं आएगा तो ये नाइन हो जाएगा, एट से नाइन, तो ये अपना एक्सेप्शन में आता है, तो ये आपको लर्न करना पड़ेगा भाई।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मैच द करेक्ट, है ना, आइसोबार, आइसोटोप, आइसोडाइफर्स, आइसोन्यूट्रॉनिक, समस्थानिक, समभारिक, आइसोडाइफर्स, न्यूट्रॉनिक। तो देखो क्या है, आइसोबार्स का मतलब क्या हो गया, समभारिक, भार सबका सेम होना चाहिए, भार का मतलब मॉलिक्यूलर वेट है वो होना चाहिए। तो फर्स्ट में आप देखिए अपने चेक करते हैं, ये देखो इसमें एटॉमिक नंबर सेम दे रखा है, तो फर्स्ट के अंदर क्या रहेगा आपका, फर्स्ट के अंदर रहेगा आइसोटॉप, है ना, सॉरी ये आपका रहेगा समस्थानिक आइसोटॉप रहेगा बिल्कुल, इसमें क्यू आ गया फर्स्ट में अपना ना, क्यू आ गया। और सेकंड में देखिए, सेकंड सेकंड में ए आर के और कैल्शियम, ये क्या दे रखा है इसने, जो मॉलिक्यूलर वेट है वो फोर्टी फोर्टी दे रखा है, मतलब कि इसमें आ जाएगा आइसोभारिक, पी आ जाएगा। और थर्ड थर्ड में देखिए कि ये जो डिफरेंस है वो क्या रहेगा न्यूट्रॉन्स का, तो 16 न्यूट्रॉन एंड नेक्स्ट फिफ्टीन, फिफ्टीन और थर्टी वन, तो 16 न्यूट्रॉन सम न्यूट्रॉन हो गया, तो मतलब इसमें आ गया आपका एस। और फिर फोर्थ है, फोर्थ में डाइफर आइसोडाइफर्स, मतलब जिसमें कुछ भी सेम नहीं होगा, समस्थानिक, सम न्यूट्रॉनिक नहीं होगा, समभारिक नहीं होगा, इस टाइप से, तो इसमें अपना आ जाएगा फोर्थ में आर आ जाएगा। तो अब ये देखिए कौन सा, Q P S R, Q P S R, ये फर्स्ट में क्यू फिर पी फिर एस और फिर आर, ये तो अपना आंसर बन जाएगा इसमें, है ना, सेकंड। तो बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट है, अगर आपने पढ़ रखा है तो इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है आपको, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आपका क्वेश्चन जी। One photon contain 3.3 10 to minus fifteen joule energy, then wavelength will be, है ना, अपने को वेवलेंथ बताना है। तो इक्वेशन क्या है, E इक्वल एच न्यू, तो इसको आप सी अपॉन लेमडा, लेमडा मुझे कैलकुलेट करना है, तो ये आ जाएगा एच और सी इधर एनर्जी, तो इसको अपने कैलकुलेट करते हैं 6.6 है ना, ten S two minus thirty four, और ये वेलोसिटी टेन की पावर एट, और वेवलेंथ इसमें एनर्जी कितना दे रखा अपने को 3.3 है ना, 3.3 आ जाएगा ऐसे, और ये वैल्यू बन जाएगा आपका ten S two minus fifteen, ये दे रखा है, है ना, वन फोटोन इसका एनर्जी दे रखा है, अपने को वेवलेंथ कैलकुलेट करना, तरंग दैर्ध्य कैलकुलेट करना है, तो इससे आप इसको कैलकुलेट कर सकते हो। इसको ये कितना आ गया आपका टू, है ना, इसको ऊपर लेके जाओगे तो ये माइनस फिफ्टीन है, तो, तो, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में से माइनस करोगे तो ये आ जाएगा सिक्स इंटू माइनस इलेवन, तो एक पॉइंट हटाओगे तो point six into ten S two minus ten, और इसको पॉइंट सिक्स एंगस्ट्रॉन्ग में आप पुट कर सकते हो ऐसे, तो अपने लिए कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकंड आंसर आ जाएगा, है ना। तो बिल्कुल सिंपल सा कैलकुलेशन है, फॉर्मूला अपने को ध्यान होना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
जी। Which is incorrect according to Bohr model. Bohr model के अकॉर्डिंग देखो एनर्जी और अपने को रेडियस दे रखा है, तो एनर्जी जो है किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, Z square and N square के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और जो रेडियस है वो क्या रहेगा आपका एन स्क्वायर एंड जेड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ऐसे ये, है ना। तो ये आर एन स्क्वायर करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, और जेड स्क्वायर करेक्ट है, ये इनकरेक्ट है, है ना। तो ये अपने लिए क्या हो जाएगा, फोर्थ अपने लिए आंसर हो जाएगा। ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा, जेड के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। ये तो what will be ratio of energy second cell, है ना, four H E plus and third cell of ये, तो ई वन अभी मैंने बताया आपको E one and E two, Z square upon N square, Z square, Z square पहले इसका जेड स्क्वायर, जेड है इसका टू, तो जेड स्क्वायर फोर है ना, अपॉन फिर उसका एन स्क्वायर, एन स्क्वायर कौन सा सेकंड सेल, तो ये भी हो गया फोर इंटू इसका जेड स्क्वायर, इसका जेड कितना है, इसका जेड है फोर, तो कितना हो गया sixteen, Z square upon Z square upon N, N ऊपर चला जाएगा तो थर्ड, तो ये हो गया नाइन, तो ये कैंसिल आउट हो जाएंगे तो कितना आ जाएगा, है ना, नाइन अपॉन सिक्सटीन ऐसे। तो अपना कौन सा आंसर आएगा, सेकंड, है ना। तो ये बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट है, है ना, बिल्कुल आसानी से इन क्वेश्चंस को आप कर सकते हो, बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, value of orbital angular momentum of P and D, ठीक है। तो इसका वैल्यू क्या रहेगा, एच अपॉन टू पाई, और यहाँ अपना क्या रहेगा अंडर रूट एल और इधर एल प्लस वन। ये फॉर्मूला अपने को फॉलो करना है। तो मैं देखूंगा पी, पी के लिए वैल्यू वन है, है ना, तो वन है तो ये वन, ये वन, तो टू इंटू वन तो टू, तो क्या रहा इसका एच और इधर टू पाई और इंटू में आ जाएगा अंडर रूट टू ऐसे। <clears throat> तो इसको अंडर रूट टू और अंडर रूट टू में क्या करो, दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दो ऐसे इस तरीके से, under two upon under two, तो इनमें मल्टी गुना होगा तो क्या होगा टू, टू से ये टू कट जाएगा, तो आंसर आ गया आपका H upon under root two और ये आ जाएगा पाई ऐसे, है ना। ये तो इसमें ये आंसर अपना इसमें मिल रहा है। और इसमें जब p की वैल्यू आप जब वन पुट करोगे तो यहाँ वन हो गया, सॉरी इसमें हाँ p की वैल्यू, सॉरी d की वैल्यू, p की वैल्यू तो वन पुट कर दिया, d की वैल्यू टू पुट करोगे तो ये टू और ये थ्री, तो टू इंटू थ्री से हो गया सिक्स, तो six under root six H upon pi, तो इसमें फर्स्ट आंसर आ जाएगा अपना, ना। जब इस टाइप का आंसर है तो यहाँ है ना, यहाँ है ना है, तो अपना कौन सा फर्स्ट आंसर आ जाएगा इसमें। बस ये फॉर्मूला अपने को अप्लाई करना है और कुछ नहीं करना भाई, है ना। तो ये अपना बिल्कुल कंसेप्चुअल क्वेश्चन।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which following statement is correct, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, है ना। तो according to de Broglie small particles have a dual behaviour, बिल्कुल ये द्वि नेचर को शो करता है, ये अनसर्टेनिटी है ना, तो ये भी delta x and delta p greater than या इक्वल टू एच अपॉन, ये भी करेक्ट है। एंड जो साइन है वेव फंक्शन, ये क्या शोज, ये wave function for a one electron, ये भी करेक्ट है, है ना। और sine square represent the probability of electrons around the nucleus, ये भी सही है। तो इसलिए अपना कौन सा आंसर रहेगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। बिल्कुल एनसीईआरटी के क्वेश्चन है, पॉइंट टू पॉइंट अपने को ध्यान रखने हैं, कुछ नहीं है इनमें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। A bulb of, of 200 volt emits monochromatic light of wavelength 300 nm. Calculate the number of photon emitted per second by bulb, है ना। देखो इसमें जो बल्ब है वो एनर्जी कितनी रिलीज कर रहा है, ठीक है, तो ये 200 वोल्ट दे रहा है, 200 वोल्ट, तो 200 वोल्ट को पर सेकंड जूल में कन्वर्ट करोगे तो 200 जूल पर सेकंड हो जाएगा ये, है ना। तो ये जूल में अपना इसमें ये एनर्जी हो गया, ये अपना ई आ गया। और इतनी वेवलेंथ की जो लाइट है वो उस पर पड़ रही है, तो आपको calculate the number of photon, तो आप क्या करें, एक का कैलकुलेट करें, तो एक का कैलकुलेट करोगे तो 6.6 टेन एस टू आ जाएगा 34, और इंटू सी अपॉन लेमडा, तो ये 3 इंटू टेन एस टू एट और अपॉन आ जाएगा ये 300 नैनोमीटर टेन एस टू माइनस नाइन, तो थ्री टू थ्री कैंसिल हो जाएगा इसमें, तो ये 1.6 इंटू कितना आ जाएगा, 1.6 इंटू ये आपका ये 9 है और 9 में ये 2 है तो ये माइनस सेवन, माइनस सेवन ऊपर जाएगा तो ये 15, 15 से ये आ जाएगा टेन एस टू माइनस नाइनटीन। ये एक फोटोन का एनर्जी है ये वाला, है ना, एक फोटोन का एनर्जी, टोटल एनर्जी इतनी है, तो एक फोटोन से इसको आप भाग दे दीजिए तो आपका टोटल नंबर आ जाएगा इसमें 6.6 से जब आप इसको डिवाइड करोगे टेन एस टू माइनस उन्नीस, तो ये पॉइंट हटा दीजिए तो ये एक 10 ऊपर आ जाएगा, तो इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो अप्रोक्सीमेट 3 होगा, ये ऊपर जाएगा तो ये प्लस में 20, तो 3 इंटू टेन एस टू ट्वेंटी, तो सेकेंड आंसर, मतलब इतने फोटॉन्स हैं, 3 into ten S to twenty photon जो पर सेकेंड है वो रिलीज होंगे। ओके स्टूडेंट, तो ये था आपका सॉल्यूशन, है ना, ये केम 5 का। तो उम्मीद करता हूँ आपका पेपर अच्छा हुआ होगा। Thank you.